नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद दोस्तों। मैं हूं हरि सिंह राजपूत और आप सभी का Unacademy के इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि MPPSC 2020 का जो प्रीलिम्स है वो 25 जुलाई को होना है और उसके बाद 2021 के प्रीलिम्स का भी अनाउंस ऑलमोस्ट हो चुका है कि इसी साल होगा। अभी डेट जैसे ही आएगी आपको पता चल जाएगा। और उसके बाद 2022 में भी जो है आपका प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही आने वाले हैं। 2020 में जो MPPSC के सिलेबस में कुछ परिवर्तन किया गया, उसमें मध्य प्रदेश का जो पार्ट है उसमें रियासतों को बड़ा महत्व दिया गया है और उन्हीं रियासतों में एक रियासत है जिसका नाम है सिंधिया वंश या सिंधिया रियासत। तो दोस्तों आज का जो हमारा लेक्चर है वो फोकस रहेगा सिंधिया वंश के ऊपर। तो आज के लेक्चर में हम लोग सीधी बात करेंगे सिंधिया वंश के बारे में। पहले आज आप ये लेक्चर सुनिए जिससे कि आपको पता चले कि क्या-क्या चीज़ें कवर करनी है, कैसे करनी है। उसके बाद जो दूसरे लेक्चर आएंगे उनमें आपको और भी जानकारी आपको देता रहूँगा। चलिए शुरू करते हैं सिंधिया वंश। तो सिंधिया वंश की जब हम बात करते हैं सबसे पहले तो देखिए सिंधिया वंश की शुरुआत कैसे होती है, इस पर थोड़ी सी चर्चा करना जरूरी है। सिंधिया वंश के जो संस्थापक हैं उनका नाम है रानोजी सिंधिया। रानोजी सिंधिया जो है ये कौन थे और किस तरीके से मध्य प्रदेश में इनका महत्व बढ़ा, क्योंकि जनरली हम लोग ये जानते हैं कि जो मराठा हैं, मराठाओं का जो शासन है यानी जो मराठा राज्य है वो शिवाजी के द्वारा स्थापित किया गया था दक्षिण भारत में। तो मराठा राज्य के संस्थापक कौन थे? छत्रपति शिवाजी महाराज, और उन्हीं के द्वारा मराठा राज्य की स्थापना की गई थी दक्कन में यानी दक्षिण भारत में। फिर ये मध्य प्रदेश में कैसे आए? तो जब शिवाजी की मृत्यु हो चुकी थी और उनके उत्तराधिकारी शासन कर रहे थे, उन्हीं उत्तराधिकारियों में जब आगे देखेंगे तो पेशवाओं का शासन आता है। <clears throat> माफ कीजिएगा आज थोड़ा गला खराब है। तो वहां पर आप जब देखेंगे तो पेशवा बाजीराव बहुत ही शक्तिशाली एक पेशवा हुए थे। तो पेशवा बाजीराव के शासनकाल में मध्य प्रदेश के खासकर मालवा वाले हिस्से में और बुंदेलखंड के कुछ हिस्से में उनका शासन स्थापित होता है। तो क्योंकि वो दक्कन में रहते थे, उनका जो सेंटर है वो पूना था। पूना से पहले अगर आप देखेंगे तो उनकी कैपिटल सतारा थी, ठीक है। पूना को कैपिटल बनाया था उनके पुत्र ने जिसका नाम था बालाजी बाजीराव। तो ये जो बाजीराव हैं वो दक्षिण में रहते थे। जब इन्होंने मालवा को जीत लिया, किसको जीत लिया? मालवा। तो मालवा को इन्होंने तीन मराठा सरदारों में बांट दिया था, जो मेन तीन बड़े सरदार थे। एक थे सिंधिया, एक थे होलकर, तो एक सिंधिया हैं, एक हैं होलकर और तीसरे थे पवार। यानी क्योंकि ये मालवा इसलिए बांट दिया क्योंकि वो तो दक्कन में शासन करते थे, दक्कन में उनको जाना था, तो इस मालवा पर उन्होंने इन तीनों को प्रभार दे दिया और इनके क्षेत्र बांट दिए। तो उन्हीं में से जो एक हिस्सा है वो मिला था हमारा किसको?
सिंधिया को। हाँ दोस्तों, और उन सिंधिया का नाम है राणा जी, रानोजी सिंधिया, सॉरी क्या नाम था? रानोजी सिंधिया। तो सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे? रानोजी सिंधिया, जिन्हें मालवा का एक हिस्सा पेशवा बाजीराव वन के द्वारा दिया गया था। 1731 से लेके 1700, ये थोड़ा सा फिर इसमें गड़बड़ हो गया। एक्चुअली में क्या है, ये 45 है, लेकिन ये गलती क्या है, टाइपिस्ट की गलती होती है, उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। 1731 से लेके 1745 तक जो है रानोजी सिंधिया ने शासन किया। रानोजी सिंधिया के बारे में हम लोग थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो रानोजी सिंधिया जो है महाराष्ट्र में एक जगह है कान्हेर खेड़, तो कान्हेर खेड़ के पाटिल थे। पाटिल का मतलब है कि वहां पर इनके पूर्वजों को जागीर मिली थी। पाटिल मतलब होता है एक तरीके से वहां का गांव का प्रमुख। तो ये वहां के पाटिल थे और उनको वहां पर जो है जमीन मिली थी। सिंधिया की अगर हम बात करें तो सिंधिया जो वंश का इतिहास है वो शिवाजी के समय से प्रारंभ होता है। रानोजी सिंधिया के जो पूर्वज थे वो शिवाजी के सहायक हुआ करते थे, उनके यहाँ मराठा सरदार हुआ करते थे। इन सिंधिया शासकों का जो संबंध है वो बहमनी शासकों से भी बताया जाता है, ठीक है। लेकिन क्योंकि हमारा फोकस एमपी में है और एमपी में हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश के संदर्भ में, तो रानोजी सिंधिया वो पहले मराठा सरदार थे जिनके द्वारा मालवा में 1731 में बाजीराव प्रथम ने मालवा का एक भाग जो है वो रानोजी सिंधिया को दिया था और यहीं से मालवा में सिंधिया वंश की शुरुआत होती है। देखिए ज़्यादातर किताबों में अगर आप देखोगे तो कुछ में 31 और कुछ में 32 मिलेगा। ऑफिशियली जो दस्तावेज है वो 32 में जारी किया गया था, 1732 में, लेकिन 31 में ही उनको वो क्षेत्र मिल गया था, इसलिए इनका रूलिंग टाइम भी 1731 से 45 है, आपको याद रखना है। तो मालवा का एक भाग सिंधिया को पेशवा के द्वारा मिला। इसमें मुख्यतः उज्जैन, शाजापुर और तथा सुजालपुर का क्षेत्र था, यानी उज्जैन उसके आसपास के क्षेत्र पर इन्होंने अपना राज्य स्थापित किया और इन्होंने उज्जैन को अपने साम्राज्य की राजधानी बनाया। यानी अगर आपसे कभी पूछा जाए कि सिंधिया वंश की प्राथमिक राजधानी क्या थी तो वो उज्जैन थी। सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे तो आपको बताना है रानोजी सिंधिया थे, ठीक है। अब आगे हम लोग कुछ और तथ्यों की बात करें तो रानोजी जो सिंधिया है इन्होंने 1720 से लेकर 1745 तक शासन किया है और इस समय जो है ये पेशवा की सेवा में रहते हैं। किसकी सेवा में रहते हैं? पेशवा। यानी दक्कन में जो पेशवाओं का शासन था उनके यहाँ ये शासन करते थे, जरूरत पड़ने पर उनके बुलावे पर युद्ध में जाते थे, उनका सहयोग करते थे और जब जरूरत नहीं होती थी तो अपने क्षेत्र में यानी कहां पर, उज्जैन में लौट आते थे। तो ये हैं रानोजी सिंधिया। आगे रानोजी सिंधिया के बारे में आपको कुछ और बातें बताता हूं जो काफी महत्वपूर्ण है। जैसे कि इसमें एक वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य लिखा हुआ है कि आप सब जानते हैं, आपने पढ़ा होगा कि इल्तुतमिश नाम का एक दिल्ली सल्तनत का शासक था जिसने 1234 में बारह ईस्वी में उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर को तोड़ दिया था। किसको तोड़ दिया था दोस्तों? उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर को तोड़ दिया था। तो उज्जैन का जो महाकालेश्वर मंदिर था, इस मंदिर को तोड़ दिया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। तो जब एक बार जब उज्जैन में रानोजी सिंधिया का शासन था तो उन्होंने एक मन्नत मांगी थी। मन्नत ये मांगी थी कि उनका एक अभियान था, अगर उस अभियान में उनको सफलता मिलती है तो वो इस मंदिर का पुनः निर्माण करवाएँगे। तो जब वो सफल होकर लौटे तो उन्होंने इस मंदिर का, यानी जो उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर है, उस मंदिर का पुनः निर्माण करवाया, या आप बोल सकते हैं जीर्णोद्धार करवाया था। तो रानोजी सिंधिया जो कि उज्जैन को राजधानी बनाते हैं, मालवा के एक हिस्से में सिंधिया वंश की स्थापना करते हैं और उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर का पुनः निर्माण करवाया। एक और बात, रानोजी जो सिंधिया हैं, इनके पाँच पुत्र थे। एक का नाम था जयप्पा राव, एक का नाम था दत्ताजी राव, एक का नाम था तुकोजी, एक का नाम था ज्योतिबा और एक का नाम था महाजी सिंधिया। महाजी सिंधिया वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि रानोजी सिंधिया के कितने पुत्र थे? पाँच पुत्र थे। उनमें सबसे छोटे पुत्र थे जिनका नाम था महाजी सिंधिया और जो सबसे बड़े थे उनका नाम था जयप्पा राव। ठीक है, रानोजी सिंधिया की जो मृत्यु है वो 1745 में सुजालपुर में हो गई और यहीं सुजालपुर में उनकी समाधि बनी हुई है। तो दोस्तों ये है रानोजी सिंधिया जो कि सिंधिया वंश के संस्थापक थे। इसमें एक छोटी सी जानकारी और आपके साथ ऐड करना चाहूंगा। आपने एक वर्ड सुना होगा कि अपभ्रंश कुछ होता है। तो ये जो सिंधिया लोग हैं, विशेषकर इनका जो मूलतः जो नाम था ये सैंध्रक हुआ करता था। क्या हुआ करता था? यानी सिंधिया कहलाने से पहले ये सैंध्रक कहलाते थे और सैंध्रक का जो अपभ्रंश है आगे चलकर वही अपभ्रंश क्या बन गया? सिंधिया बन गया। यानी सैंध्रक से अपभ्रंश होते होते सैंध्रक से सिंधे, सिंधे से सिंधिया, इस तरीके से जो है इनका सरनेम यानी ये जो है वो सिंधिया बन गए। तो इस प्रकार रानोजी सिंधिया महाराष्ट्र के कानेर के, देखिए इसमें जो मेन तथ्य हैं जो आपको याद रखना है कि कहाँ से बिलोंग करते थे, कानेर खेड़ नामक स्थान से महाराष्ट्र में बिलोंग करते थे। दूसरी चीज आपको याद रखनी, मालवा का हिस्सा इनको मिला 1731 में। ऑफिशियली दस्तावेज पेशा, पेशवा के द्वारा 1732 में जारी किया गया था। सुजालपुर, उज्जैन और शाजापुर का एरिया इनके आसपास में आता था। उज्जैन को राजधानी बनाई, पेशवा की सेवा में 45 तक रहे और उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर का पुनः निर्माण करवाया। पांच पुत्र थे और रानोजी सिंधिया की मृत्यु होती है 1745 में और इनको मालवा में सुजालपुर में ही इनकी समाधि बनी हुई है। उम्मीद करता हूं आपको रानोजी सिंधिया अच्छे से समझ में आए होंगे। अब जनरली जब हम रानोजी सिंधिया के बाद जब पढ़ते हैं तो उनमें सबसे प्रबल दावेदार उनके बाद जो होते हैं उनका नाम है महाजी सिंधिया। लेकिन क्योंकि इसमें हम लोग थोड़ा सा डिटेल में चर्चा कर रहे हैं तो मेरा प्रयास है कि मैं आपको थोड़ा अतिरिक्त जानकारी आपको दे सकूं और उसी के क्रम में मैं आपको बताता हूं उनके बाद का घटनाक्रम। ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई दिक्कत आए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको लेक्चर कैसा लगा।
देखिए, रानोजी सिंधिया के जो सबसे ज्येष्ठ पुत्र थे, यानी सबसे बड़े पुत्र थे, उनका नाम था जयप्पा राव सिंधिया। पिछली स्लाइड में बता चुका है, बता चुका हूं कि जयप्पा राव सिंधिया कौन थे। तो जयप्पा राव सिंधिया 1745 में गद्दी पर बैठे और ये 55 तक शासन करते हैं। अब क्या हुआ था कि इनकी जो हत्या है वो जोधपुर के शासक विजय सिंह द्वारा 1755 में करवा दी गई। आखिर ये क्या चक्कर है, ये क्या मांजरा है? तो देखो दोस्तों, मैंने आपसे अभी बताया था कि जब ये लोग उज्जैन में शासन कर रहे थे तो ये कौन थे? ये पेशवा के एक प्रभारी थे, पेशवा के एक सरदार थे, ठीक है। तो जरूरत पड़ने पर पेशवा इनकी सेवाएं लेता था, इनको बुलाता था। तो हुआ यूं कुछ कि आपने नाम सुना होगा मारवाड़ का। मारवाड़ मतलब होता है जोधपुर। तो मारवाड़ रियासत अर्थात जोधपुर, यहां पर क्या हुआ था, उत्तराधिकारी की जंग हो गई। उत्तराधिकारी की जंग हो गई और यहाँ के दो दावेदार थे, एक का नाम था राम सिंह और एक का नाम था विजय सिंह। तो राम सिंह जो है वो अयोग्य था। राजा ने, वहां के जो राजा जिनकी मृत्यु हुई थी, उन्होंने राम सिंह को गद्दी ना देने की बात कही और उनका जो भाई था विजय सिंह वो गद्दी पर बैठने की, उसके जो जितने भी मंत्री वगैरह थे वो विजय सिंह का समर्थन करते हैं। अब राम सिंह थोड़ा कूटनीतिज्ञ था, तो राम सिंह ने इनवाइट कर दिया और पेशवा से सहायता मांगी। किससे सहायता मांगी दोस्तों? पेशवा से सहायता मांगी कि वो उन्हें गद्दी पर बैठाने में सहायता करें। तो पेशवा को क्या करना था? पेशवा को एक फोन ही तो करना था। उनके तो इतने सरदार थे, लाइक होलकर थे, पवार थे और कौन थे, सिंधिया। तो पेशवा ने जो क्या किया, पेशवा ने किसको किसको बोला, तो पेशवा ने बोला किसको, जयप्पा राव को कि भैया आप जाइए और जो है राम सिंह की सहायता कर उनको मारवाड़ की गद्दी पर बैठा लिए। अब जयप्पा राव जो है जोधपुर की तरफ चल देते हैं, परंतु विजय सिंह के द्वारा जो है उनकी हत्या करवा दी गई थी 1755 में। तो इस प्रकार जयप्पा राव का शासन समाप्त होता है, लेकिन इन्होंने 45 से लेकर 55 तक शासन किया था, ठीक है। इसके बाद जरा आप देखेंगे तो कौन शासन करता है, तो वो आते हैं जनकोजी राव। अब आपके मन में बिल्कुल एक सवाल उठेगा, देखिएगा क्यों सवाल उठेगा कि अगर आप ये देखेंगे कि रानोजी सिंधिया के पांच पुत्र हैं, जयप्पा राव, दत्ताजी राव, तुकोजी, ज्योतिबा और महाजी। लेकिन गद्दी पर कौन बैठा था? सबसे बड़े पुत्र जिनका नाम था जयप्पा राव। लेकिन आप सब जानते होंगे कि राजा के बाद गद्दी पर बैठने का अधिकार उसके पुत्र को होता है। तो जयप्पा राव के अचानक निधन पर 1755 में उसके पुत्र को गद्दी पर बिठाला गया और उसके पुत्र का नाम क्या था? जनकोजी राव सिंधिया। एक आगे भी आएंगे जनकोजी राव। ये जनकोजी राव सिंधिया प्रथम है, अगर आपको फर्स्ट लगाना है तो आप लगा लीजिएगा। जनकोजी राव सिंधिया 1755 में गद्दी पर बैठे और 1761 तक इन्होंने शासन किया। और एक बात आपको याद रखनी जो काफी महत्वपूर्ण है कि जब पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ तो उस तीसरे युद्ध के समय सिंधिया वंश की गद्दी, तीस, सिंधिया वंश के जो राजा थे उनका नाम था जनकोजी राव सिंधिया। जनकोजी राव सिंधिया सिंधिया वंश के तीसरे शासक हैं, दूसरे शासक हैं जयप्पा राव, पहले शासक हैं रानोजी सिंधिया। तो ये तीसरे शासक थे, इन्हीं के शासनकाल में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था जिसमें इन्होंने भाग लिया था और इनकी जो मृत्यु है वो पानीपत के तीसरे युद्ध में लड़ते हुए हो गई थी। इसके अलावा जो इनके इनके जो पिता के जो भाई थे, यानी जयप्पा राव के जो भाई थे, यानी इनके कौन लगेंगे, इनके चाचा और जो ताऊ थे, उनकी मृत्यु भी पानीपत के तीसरे युद्ध में हो गई थी। और पानीपत के तीसरे युद्ध में कुछ ही मराठा सरदार बचे थे। उन मराठा सरदारों में एक बड़े मराठा सरदार थे जिनका नाम था महाजी सिंधिया। तो आखिर जनकोजी राव सत्रह सौ इकसठ में इनकी मृत्यु हो गई। इसके बाद का क्या सीन हुआ, हम लोग बात करेंगे महाजी सिंधिया में, थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। ये लेक्चर हो सकता है थोड़ा सा लंबा रहे और इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो है सीखने को मिलें, तो थोड़ा सा आप ध्यान से सुनिएगा। जनकोजी राव की मृत्यु के पश्चात दो साल के लिए देखेंगे आप सत्रह सौ इकसठ से लेकर तिरसठ तक कोई गद्दी पर नहीं बैठा, दो साल का गैप रहा। और उसके बाद जो है सिंधिया वंश की जो गद्दी है वो दी गई थी कादरजी राव सिंधिया को। कादरजी राव सिंधिया जो है संभवतः इनके भाई के पुत्र थे, तो इनको जो है कादरजी राव सिंधिया जो है उनको गद्दी पर बैठाला गया। इन्होंने एक साल ही गद्दी पर बैठे, उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया, उनका मन नहीं लगा और उन्होंने क्या दिया, रिजाइन कर दिया। और इसके बाद गद्दी मिली थी मानाजी राव सिंधिया को। मानाजी राव सिंधिया गद्दी पर बैठे और मानाजी राव सिंधिया भी जो है जयप्पा राव के भाइयों में से एक का लड़का था, संभवतः दत्ताजी दत्तोजी राव जो सिंधिया थे उनका ये पुत्र था। ठीक है, तो सत्रह सौ चौंसठ में से लेकर सत्रह सौ अड़सठ तक इन्होंने शासन किया। तो कुछ वर्ष अगर आप देखेंगे रानोजी सिंधिया के बाद जयप्पा राव, जयप्पा राव के बाद जनकोजी राव, जनकोजी राव के बाद कादरजी राव और मानाजी राव सिंधिया ने शासन किया। दोस्तों अगर इसमें मैं बात करूं एग्जाम की दृष्टि से तो वो इंपॉर्टेंट है रानोजी सिंधिया, इनकी कैपिटल, मंदिर का पुनर्निर्माण, इनकी मृत्यु, इनकी समाधि और कहां से बिलोंग करते थे, कब इन्हें मालवा का हिस्सा मिला। इसके बाद के घटनाक्रम में ये जानकारी इसलिए आपको दी जा रही है जिससे आपको ये याद रहे कि रानोजी के बाद जयप्पा राव, जयप्पा राव के बाद जनकोजी राव, जनकोजी राव के बाद कादरजी राव और उसके बाद मानाजी राव सिंधिया गद्दी पर बैठे सत्रह सौ अड़सठ तक। फाइनली दोस्तों वो व्यक्ति गद्दी पर बैठने आ गया जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, सिंधिया वंश की आन है, सिंधिया वंश की शान है। मतलब पूरे सिंधिया डायनेस्टी को एक पलड़े में रख दीजिए और दूसरी तरफ सिंधिया डायनेस्टी के इस महान शासक को रख दीजिए जिनका नाम है महाजी सिंधिया। तो महाजी सिंधिया एक बहुत ही महत्वपूर्ण शासक हुए, आप इनको याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, ये किसी भी तरह के एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आपका वनडे एग्जाम हो, चाहे आपका पीसीएस एग्जाम हो, किसी में भी, क्योंकि इनके जैसा शासक जो है इस समय, खासकर जिस समय ये हुए, इस दौर में इनके समय इनके जैसा कोई और शासक नहीं था, केवल एक या दो लोग थे, जिसमें हम लोग बात करेंगे नाना फडणवीस की। तो नाना फडणवीस को हम लोग जो है आगे कवर करेंगे। तो महाजी सिंधिया सत्रह सौ अड़सठ में गद्दी पर बैठे और सत्रह सौ चौरानवे तक शासन किया। यह रानोजी सिंधिया के पांचवें पुत्र थे और अंतिम पुत्र थे।
बात को सुनिएगा, सिंधिया वंश की गद्दी किसको मिली? अब सिंधिया वंश की गद्दी मिली रानोजी सिंधिया, जो कि सॉरी अब सिंधिया वंश की गद्दी किसको मिली? महाजी सिंधिया को, जो कौन है? जो रानोजी सिंधिया के पांचवें और अंतिम पुत्र थे। यानी बीच में जो शासन शासक कर रहे थे वो कौन थे? वो रानोजी के जो पहले सबसे बड़े लड़के थे उनके उत्तराधिकारी थे। अब महाजी सिंधिया जो है ऑफिशियली सत्रह सौ अड़सठ में मराठा खासकर जो है सिंधिया वंश के शासक बने। तो महाजी सिंधिया कब गद्दी पर बैठे? सत्रह सौ अड़सठ से सत्रह सौ चौरानवे तक इन्होंने शासन किया। ये पांचवें और अंतिम पुत्र थे, यानी छोटे थे और एकमात्र यही पुत्र बचे थे, क्योंकि यह पानीपत के तीसरे युद्ध में लड़ने के लिए गए थे और सत्रह सौ इकसठ में पेशवा की तरफ से शामिल हुए। परंतु महाजी सिंधिया जो है पानीपत के तीसरे युद्ध में हार कर घायल होकर जो है अपनी जो है इनकी जान एक मुस्लिम ने बचाई थी। कहते हैं वो मुस्लिम इनको एक गाड़ी में छुपा कर जो है अफगानों से बचा कर लाया था और बाद में उस मुस्लिम को इन्होंने अपने ग्वालियर स्टेट जब इन्होंने बनाया तो उस ग्वालियर स्टेट में उन मुस्लिमों को रहने के लिए जगह दी थी। तो इनको एक व्यक्ति ने बचाया था। इससे रिलेटेड कुछ और कहानियों की हम लोग बात करेंगे, लेकिन कभी-कभार क्या होता है कि जैसे ये यूट्यूब पर ये लेक्चर है, अगर मैं इसमें किसी प्रसंग को जोड़ दूं तो हो सकता है किसी को वो चीज़ ऐसा लगे कि यार ये तो थी ही नहीं। तो इसलिए हम लोग केवल ऑथेंटिक बातें करेंगे जो सही हैं। एक आध कहानियाँ मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा बताऊंगा। तो रानोजी सिंधिया के पांचवें और अंतिम पुत्र थे महाजी सिंधिया, जो पानीपत के तीसरे युद्ध से बचकर आ गए थे। और इन्होंने क्या किया, ये ऑफिशियली तो सत्रह सौ अड़सठ में गद्दी पर बैठे। कब गद्दी पर बैठे? सत्रह सौ अड़सठ में गद्दी पर बैठे। लेकिन यहाँ आप लोगों को कुछ कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन प्लीज आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैं आपको आगे चीजें बता रहा हूँ। अगर आपसे पूछा जाए ऑफिशियली ये सिंधिया वंश के शासक कब बने, तो 1768 में। इससे पहले ये क्या कर रहे थे? इससे पहले ये इन शासकों को सपोर्ट कर रहे थे, लाइक जनकोजी राव सिंधिया, कादरजी राव सिंधिया, मानाजी राव सिंधिया। इनके ये क्या थे? इनके एक सहयोगी मराठा सरदार थे, इनके एक तरीके से सेनापति थे। यानी इन्होंने जो है इन शासकों के साम्राज्य विस्तार में और कई अभियानों में सहायता की थी। लेकिन अब वो गद्दी पर बैठ चुके हैं और उनके कुछ कामों को हम देखने जा रहे हैं। थोड़ा सा डिटेल में मेरा मन है कि महाजी सिंधिया को आपको समझाया जाए। तो महाजी सिंधिया सत्रह सौ अड़सठ में गद्दी पर बैठे। यह सिंधिया वंश के महान और प्रतापी शासक थे, आपको याद रखना है। अब इनकी कुछ उपलब्धियां या उनके कार्यों पर हम लोग नजर डालते हैं कि इन्होंने ऐसा क्या-क्या किया था। तो आप देखेंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि महाजी सिंधिया ने क्या किया था। ठीक है, तो महाजी सिंधिया देखिए, इन्होंने जब क्या किया, सबसे पहले इन्होंने गोहद के एक जाट शासक थे जिनका नाम था लोकेंद्र जाट, इनको 1765 में पराजित कर दिया था और ग्वालियर का किला जो है जीत लिया था। अगर हम इनकी इस विजय को देखें तो अगर आप इस विजय को देखेंगे सत्रह सौ पैंसठ में, तो ये विजय किसके शासनकाल में हमको देखने को मिलती है? संभवतः मानाजी राव। लेकिन आपको यही याद रखना है कि लोकेंद्र जाट से ग्वालियर का किला किसने छीना था, तो आपको पहला इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण पॉइंट बताना है, वो है महाजी सिंधिया। यानी महाजी सिंधिया ने उत्तर में अपना प्रभाव दिखाना शुरू किया और गोहद के जाट शासक लोकेन जाट को पराजित किया और गोहद से लेकर जो ग्वालियर तक का क्षेत्र था उस पर अधिकार कर लिया और इन्हीं के शासनकाल में मराठा राज्य की स्थापना ग्वालियर में होती है। ये आपका दूसरा बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखिए, बच्चे अक्सर एक क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूज होते हैं। वो प्रश्न ये है कि अगर आपसे पूछा जाए कि सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे, तो जब आपसे ये पूछा जाए कि सिंधिया वंश के संस्थापक कौन थे तो आपको बताना है रानोजी सिंधिया। संस्थापक कौन है वंश के? रानोजी सिंधिया। लेकिन जब आपसे ये पूछा जाए कि ग्वालियर में सिंधिया राज्य की स्थापना किसने की, ग्वालियर में सिंधिया राज्य की स्थापना की किसने की, तो आपको बताना है कि ग्वालियर में सिंधिया राज्य की जो स्थापना है वो महाजी सिंधिया ने की थी। किसने की थी? महाजी। तो इन प्रश्नों को थोड़ा सा समझकर पढ़िएगा, वरना आपसे गलती हो सकती है। ग्वालियर में सिंधिया राज्य के संस्थापक कौन थे? महाजी सिंधिया। जबकि रानोजी सिंधिया सिंधिया वंश के संस्थापक थे, जिन्होंने उज्जैन में सिंधिया वंश की नींव डाली थी। दो महत्वपूर्ण पॉइंट हो गए। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है महाजी सिंधिया की वो ये है कि इन्होंने उत्तर भारत में मराठाओं का पुनः उत्थान किया। देखिए, आप सब जानते हैं कि पानीपत का जो तीसरा युद्ध है 1761 में, जिसमें अहमद शाह अब्दाली ने पेशवा बालाजी बाजीराव के पुत्र विश्वास राव को मार डाला था और सदाशिव भाऊ की भी हत्या हो गई थी, तो उनके मरने के बाद मराठाओं का बुरी तरीके से पतन हो गया था। बालाजी बाजीराव भी सदमा ना सह पाए और उनकी डेथ हो गई। तो उनके मरने के बाद मराठा राज्य कमजोर पड़ गया था और तब पेशवा बने थे माधवराव वन। तो पेशवा माधवराव वन, देखिए इसमें दो लोग हैं, ध्यान से सुनना इस बात को। इस समय दक्कन भारत में पेशवा कौन है? इस समय दक्कन भारत में पेशवा का नाम है माधवराव। कौन है? माधवराव, जो पूना में शासन कर रहे हैं। तो माधवराव वन के ये सरदार हैं, यानी जब जब माधवराव वन को जरूरत होगी तो वो किसको फोन करेंगे, किससे सहयोग मांगेंगे, किसको भेजेंगे? महाजी सिंधिया। तो माधवराव वन और महाजी सिंधिया, और तीसरा नाम जो मैं आपको बता रहा हूं इस समय वो है नाना फडणवीस। नाना फडणवीस वही हैं जिन्हें मराठाओं का मैकियावेली कहा जाता है। उनकी राजनीतिक सोच के कारण, राजनीतिक विद्वता के कारण उन्हें मराठों का मैकियावेली कहा जाता है। तो इन्होंने क्या क्या किया, आप जरा इस बात को जरा ध्यान से सुनना और समझना है। यहीं से आपकी जो कहानी है वो शुरू होती है कि महाजी सिंधिया के क्या क्या कार्य थे। प्लीज जरा ध्यान से सुनिएगा। इन्होंने और पेशवा माधवराव वन ने दोनों ने मिलकर मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को 1772 में अपने संरक्षण में दिल्ली की गद्दी पर बिठाया। आखिर ये क्या चक्कर है दोस्तों? तो देखिए, ये जो मराठा शासक, ये जो मुगल शासक है, इस मुगल शासक की सबसे बुरी अगर जिंदगी किसी की गुजरी है, क्योंकि अभी मैं मुगल नहीं पढ़ा रहा हूं, शाह आलम द्वितीय का क्या कहानी थी जरा एक मिनट में आप समझिएगा। यहाँ पर एक ब्लैंक स्लाइड होनी चाहिए थी क्योंकि इसमें बहुत कुछ बताने के लिए था। तो शाह आलम सेकंड जो है पहले पटना में रह रहा था, या बिहार लिख सकते हैं। जब इसके पिता आलमगीर सेकंड की हत्या कर दी गई, किसकी हत्या कर दी गई? आलमगीर सेकंड की हत्या उसके वजीर ने कर दी थी जिसका नाम था इमाद उल मुल्क, और उसने इसकी हत्या करके, इसके पिता की हत्या करके उसको जो है फेंक दिया था यमुना नदी में। तो उसके बाद ये बिहार भाग गया था। बिहार के बाद क्या हुआ था कि अंग्रेजों के संरक्षण में आपने सुना होगा बक्सर का युद्ध हुआ और बक्सर के युद्ध के समय ये अंग्रेजों के संरक्षण में चला गया, ठीक है। तो जब ये अंग्रेजों के संरक्षण में रह रहा था तो इसे बिहार से लाकर, यानी अंग्रेजों के संरक्षण में इलाहाबाद में था, ठीक है। इलाहाबाद की संधि आपने सुनी होगी। तो इलाहाबाद की संधि के द्वारा अंग्रेजों ने इसे अपने संरक्षण में ले लिया था शाह आलम द्वितीय को। तो महाजी सिंधिया ने इसे बुलाया और इसको ले जाकर कहां पर, दिल्ली की गद्दी पर अपनी ताकत से बैठाला था और उसके जो वजीर थे इमादुल मुल्क उसे पराजित कर दिया था, उसे कैद कर लिया था। तो इस प्रकार इनकी बहुत बड़ी उपलब्धि थी कि मुगल सम्राट को इन्होंने जो है गद्दी पर बिठाला और इस प्रकार शाह आलम द्वितीय मराठाओं का पेंशन भोगी बन गया। तो इसमें अगर आपसे पूछा जाए किस पेशवा ने इन्हें बिठाला था तो आपको बताना है माधवराव वन, क्योंकि मराठा पेशवा मेन है, ये उनके अधीन शासन करते थे महाजी सिंधिया। और अगर आपसे पूछे सिंधिया वंश के किस शासक ने उन्हें गद्दी पर बिठाला था तो महाजी सिंधिया। अब एक चीज और समझना है, पानीपत के तीसरे युद्ध को अगर आपने समझा और पढ़ा है तो उसमें एक ध्यान देने वाली बात यह है कि मराठाओं का जो पतन है, मराठाओं की जो हार है, उसका सबसे बड़ा कारण था कि मराठा अकेले थे। जाटों ने मराठाओं को सहयोग नहीं किया, राजपूतों ने जाटों को सही, मराठाओं ने सहयोग नहीं किया और सिखों ने मराठों को सहयोग नहीं किया। उसके पीछे कुछ राजनीतिक कारण थे, क्योंकि मराठा जो हैं बालाजी बाजीराव के नेतृत्व में राजपूत, जाट और सिख राज्यों को लूटते थे, चौथ वसूलते थे, इसलिए उन्होंने सहयोग नहीं किया। तो क्योंकि मराठाओं की हार के लिए मराठे मानते थे कि जाट रिस्पॉन्सिबल हैं और वो ये मानते थे जिस व्यक्ति ने मराठों को हराने के लिए बुलाया था अहमद शाह अब्दाली को, उसका नाम तो आपको पता ही होगा, रोहेला सरदार नजीबुद्दौला। शायद आप लोगों ने इसका नाम सुना होगा। यही वो नजीबुद्दौला था जो रोहेलखंड का शासक था, जिसने जो है अहमद शाह अब्दाली को भारत पर आक्रमण करने के लिए उत्साहित किया था। तो अब महाजी सिंधिया जब नॉर्थ की तरफ जाते हैं, जब उन्होंने मुगल शासक को गद्दी पर बिठाला, तो वहां पर उन्होंने क्या किया, जाटों को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया, यानी जाटों को कुचल दिया, जाटों की शक्ति का पतन कर दिया। और फिर उन्होंने रोहिलखंड में वो दहशत मचाई। कहते हैं कि महाजी सिंधिया ने रोहिलों के इतनी बुरी तरीके से कत्लेआम मचा दिए कि जगह जगह लाशों का ढेर लग गया और उनका जो गढ़ था नजीबाबाद, उस पर उन्होंने कब्जा कर लिया। तो इस प्रकार उत्तर भारत में महाजी सिंधिया के नेतृत्व में मराठाओं की धाक जमती जा रही है। आप इस बात को ध्यान से देख लीजिए और समझ लीजिए, ठीक है, समझ में आया। अब इसके बाद की जो कहानी है उस पर हम लोग चर्चा करते हैं। इसी बीच अगर आप देखेंगे महाजी सिंधिया, तो महाजी सिंधिया ने 1782 और 83 में लाहौर में अफगानों को हराया था, यानी लाहौर से अफगानों को खदेड़ दिया था और वहां से सोमनाथ मंदिर से लूटे गए चांदी के दो गेट लेकर आए, भारत लेकर आए। याद करिए ये मराठा जो थे उन्होंने क्या किया है कि वो दिल्ली की तरफ बढ़े और दिल्ली से आगे बढ़ते हुए पंजाब की तरफ, वो पंजाब से कहाँ चले गए हैं अगर आप देखेंगे लाहौर रावी नदी के तट पर पंजाब पर है, पंजाब में रावी नदी के तट पर स्थित है, पाकिस्तान में है लेकिन है तो रावी नदी के तट पर और पंजाब का हिस्सा है। तो 1782 और 83 में महाजी सिंधिया पंजाब की तरफ बढ़ते हैं और अफगानों को खदेड़ देते हैं। ध्यान देना, ये बहुत बड़ी बात है, इसलिए जो है महाजी सिंधिया पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करने के लिए मैं बोल रहा हूँ। तो इन्होंने क्या किया, अफगानों को हराया। और अगर याद हो महमूद गजनवी, याद है आपको, महमूद गजनवी सोमनाथ मंदिर को लूटकर 20 लाख दीनार की संपत्ति और बहुत सारी चीजें ले गया था। उन्हीं में थे चांदी के दो गेट जो सोमनाथ मंदिर से लूटे गए थे अफगानों के द्वारा। ठीक है, मतलब महमूद गजनवी के वो अफगानिस्तान में ही थे क्योंकि गजनी अफगानिस्तान में है। तो ये सोमनाथ मंदिर से वो दो गेट लेकर आए। अब क्या हुआ, कहते हैं कि जब ये गेट लेकर महाजी सिंधिया आए और उन्होंने जो है गुजरात के सोमनाथ मंदिर को ये गेट देना चाहे, तो गुजरात के जो पुजारी थे उन्होंने इन गेटों को लेने से इनकार कर दिया। अब क्यों इनकार कर दिया, इसके पीछे संभवतः मेरा एक छोटा सा रीजन हो सकता है। सोमनाथ मंदिर के जो गेट थे इनको जब महाजी सिंधिया इनको देने के लिए जाते हैं कि भैया पुजारियों से कहते हैं आप ये गेट रख लीजिए, तो संभवतः सोमनाथ मंदिर के पुजारियों ने इसलिए गेट लेने से मना कर दिया क्योंकि ये काफ़ी समय तक मुस्लिम शासकों के पास रहे और बाद में फिर मंदिर में लगाना उन्हें शायद सही नहीं लगा और उन्होंने महाजी सिंधिया से कहा कि आप ये गेट लेकर जाइए। तब महाजी सिंधिया ने क्या किया, वो जो गेट हैं वो अपने साथ ले गए और उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर, और वर्तमान में अगर आप गोपाल मंदिर में अब कभी जाइएगा, जो लोग उज्जैन से हैं तो इस बात को जरूर गौर से देखिएगा कि वो सोमनाथ मंदिर से लूटे गए जो गेट थे चांदी के, वो उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर और गोपाल मंदिर में आज भी लगे हुए हैं। उज्जैन में महाकालेश्वर मंदिर सबसे फेमस है और एक गोपाल मंदिर है जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ किसने बनवाया था। ठीक है, तो पंजाब तक इनका अधिकार हो गया। महाजी सिंधिया की मध्यस्थता से ही 1782 में मराठा जो पेशवा थे, मराठा जो पेशवा थे जिनका नाम आपने देखा होगा नारायण राव टू, तो नारायण राव टू के समय जो है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध में अंग्रेजों ने महाजी सिंधिया की वजह से ही मराठाओं से संधि की थी और इस संधि को कहते हैं सालवाई की संधि। इस संधि के समय अंग्रेजों के द्वारा महाजी सिंधिया को एक स्वतंत्र शासक की तरह सम्मान दिया गया था और महाजी सिंधिया इसके मीडिएटर बने और पेशवा नारायण राव टू जिनका नेतृत्व कर रहे थे, अगर आपने नाम सुना है, नाना फडणवीस। नाना फडणवीस और महाजी सिंधिया और अहिल्याबाई होलकर ये उस समय बारह भाई परिषद का मेंबर थी, क्योंकि इस समय मराठा राज्य के जो पेशवा थे वो बहुत छोटे थे और उस मराठा राज्य को चला रही थी बारह भाई परिषद। और उस बारह भाई परिषद के जो सबसे महत्वपूर्ण स्तंभ थे उन स्तंभों में एक नाम है नाना फडणवीस का, एक नाम है महाजी सिंधिया और अहिल्याबाई होलकर का। तो 1782 में इन्होंने अंग्रेजों से पेशवा की एक संधि करवाई थी जिसका नाम था सालवाई की संधि। और इस संधि के द्वारा हुआ क्या था, आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सा बच्चों? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। प्रथम आंग्ल जो मराठा युद्ध है वो 1775 में शुरू हुआ था और 82 तक चला था। तो ये जो युद्ध है वो इस संधि के द्वारा समाप्त हो गया था। अगर आप ये देखेंगे कि दक्कन से लेकर, ये दक्कन से आगे बढ़े हैं और इनका जो इलाका है वो मालवा है, तो क्योंकि अब इन्होंने दिल्ली को जीत लिया, पंजाब को जीत लिया और पूरा आगरा और रोहिलखंड को जीत लिया, इसीलिए ये बात पर मैं विशेष फोकस चाहूंगा आपका कि महाजी सिंधिया का जो साम्राज्य है वो सतलज नदी, जो कहाँ बहती, पंजाब में, सतलज नदी से लेकर नर्मदा तक के भूभाग पर महाजी सिंधिया का शासन हो गया। तो ये है, इसीलिए मैंने आपको शुरू में एक सेंटेंस लिखवाया है कि इन्होंने, इन्होंने क्या किया कि मराठाओं को उत्तर भारत में बहुत टॉप पर ले गए। तो जैसे कि ये सतलुज रिवर है, तो सतलुज रिवर से लेकर अगर आप देखेंगे तो जो नर्मदा का इलाका है, नर्मदा तक के क्षेत्रों पर इनका दबदबा हो गया। सिंधिया की दुदुम्बी बजने लगी और सिंधिया की तूती बोलने लगी। महाजी सिंधिया कोई साधारण व्यक्ति नहीं थे। महाजी सिंधिया के कुछ और बातें अभी आपको बताने वाला हूं जो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो एक बार नज़र फर, एक बार दोबारा से देखते हैं। महाजी सिंधिया पानीपत के तीसरे युद्ध से बचने वाले कुछ चुनिंदा मराठा स-, अ, सरदारों में से एक थे। ये 1768 में ऑफिशियली सिंधिया वंश के राजा बने। इन्होंने गोहद के जाट शासक लोकेन जाट को पराजित कर 1765 में ग्वालियर का किला जीता। ग्वालियर में मराठा राज्य की स्थापना की। उत्तर भारत में मराठाओं को पुनः स्थापित किया। मुगल सम्राट शाह आलम सेकंड को ये अपने साथ ले गए दिल्ली और उसे गद्दी पर बिठाला और वो इस प्रकार मराठाओं का पेंशन भोगी बन गया। जाटों की शक्ति का दमन किया। रोहेल, रोहेलखंड के जो नजीबुद्दौला और उसके जो रोहेला सरदार थे उनका बुरी तरीके से पतन किया, उनका बुरी तरीके से कत्लेआम किया महाजी सिंधिया। तो महाजी सिंधिया आगरा, उत्तर प्रदेश और बढ़ते हुए फिर पंजाब तक चले गए और पंजाब में उन्होंने अफगानों को हराया। ठीक है, लाहौर पार करके उन्होंने अफगानों को हराया और सोमनाथ मंदिर से दो चांदी के गेट जो लूटे गए थे वो उनको वापस लेकर आए और जो वर्तमान में उज्जैन के महाकालेश्वर और गोपाल मंदिर में लगे हुए हैं। इसके बाद महाजी सिंधिया की मध्यस्थता से सालबाई की संधि हुई पेशवा के साथ और इस प्रकार अंग्रेजों ने उन्हें एक स्वतंत्र शासक की तरह सम्मान दिया। इनका साम्राज्य सतलज नदी से लेकर नर्मदा के भागों तक फैला हुआ था। उम्मीद करता हूं आपके समझ में आया होगा। अब एक छोटी सी समस्या आती है, हम उस समस्या की भी बात करेंगे। जब हम इतने अच्छे से बात कर रहे हैं तो हम लोग उस पर भी चर्चा करेंगे। देखिए वो समस्या क्या है। वो समस्या ये है कि इन्होंने एक चीज़ और देखनी है कि कुछ साल जो है इनके थोड़ा सा, अ, एक तरीके से एक दो साल इनके संकटग्रस्त निकले। कारण क्या था उसका मैं आपको बताता हूं। पहले आप जरा इसको देख लीजिए। इन्होंने 1788 में हुआ क्या था कि जब, इसके लिए एक ब्लैंक स्लाइड की आवश्यकता है, आप लोग एक मिनट रुकिएगा, है ना, चलिए कोई बात नहीं, एक सेकेंड, बस आप एक मिनट दीजिएगा।
एक सेकेंड, हाँ जी, तो अब हम लोग एक ब्लैंक स्लाइड के माध्यम से इसको समझने का काम करते हैं। चलिए, तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हाँ जी, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि महाजी सिंधिया जो है क्या कर रहे थे, बहुत फॉर्म में थे और उन्होंने क्या किया, पूरे उत्तर भारत में एक अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया। अब जरा एक बात समझनी है आपको, जरा ध्यान देना है। महाजी सिंधिया ने दिल्ली पर एक तरीके से अधिकार कर लिया, अभी मैं आपको बता रहा हूँ पूरा। इसके अलावा उन्होंने आगरा पर अधिकार कर लिया, पंजाब में सिखों पर भी एक तरीके से उन्होंने विजय प्राप्त की, सिखों से उनके अच्छे संबंध हो गए, ठीक है। और रोहेलखंड में उन्होंने जो है रोहेलखंड पर अधिकार करके जो है रोहेला सरदारों की शक्ति का दमन किया। इवन जाटों को भी उन्होंने जीता था, जो आगरा भरतपुर के एरिया में जाटों का शासन था उनको जीता। अब यहाँ पर एक छोटी सी बात आपको जरा ये बता रहा था, इसको जरा सुन लीजिए, उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे। तो जैसे कि हुआ क्या था, कहानी बस यहीं से शुरू होती। देखिए ये रही दिल्ली, ध्यान से सुनना जरा बात को। दिल्ली में शाह आलम सेकंड गद्दी पर बैठा था, शाह आलम सेकंड, राइट। तो शाह आलम सेकंड जब गद्दी पर बैठा था तो किसने बैठाया था? महाजी सिंधिया उसको गद्दी पर बिठाने के लिए गए, राइट। थोड़ा सा कहानी को समझना। महाजी सिंधिया के नेतृत्व में शाह आलम सेकंड गद्दी पर बैठा और अभी इन्होंने कुछ समय पहले रोहेलों की शक्ति का दमन कर दिया, लेकिन इसी बीच महाजी सिंधिया ने राजपूताना का रुख किया और उन्होंने कहाँ हमला किया? राजपूताना पर आक्रमण किया और अजमेर, आपका आमेर यानी जयपुर और मारवाड़ की सेनाओं ने उनसे जो है संघर्ष किया और इस युद्ध में राजपूतों ने दावा किया कि उन्होंने जो है महाजी सिंधिया को पराजित कर दिया था, ऐसा राजपूतों का दावा है। लेकिन कुछ इतिहासकार मानते हैं कि जो महाजी सिंधिया ने खासकर जयपुर और जोधपुर की सेना से मुकाबला किया जो संयुक्त तौर पर लड़ रही थी, तो उसमें जो है ये लड़ाई अनिर्णायक रही थी, यानी किसी की जीत नहीं हुई थी। तो जब वो महाजी सिंधिया का ये जो समय था खासकर राजपूताने में थोड़ा संघर्षपूर्ण भी था, इस समय थोड़ा सा प्रॉब्लम उनको फेस करनी पड़ी। अब यहाँ पर एक चीज और आपको ध्यान देनी है, इसी बीच क्या हुआ था, एक रोहेला सरदार था। अब जरा इसकी एंट्री हो रही है। इस रोहेला सरदार का नाम था, ये बहुत ही खतरनाक था, इस रोहेला सरदार का नाम था गुलाम कादिर। ध्यान से सुनिएगा, एक रोहेला सरदार था, नजीबुद्दौला का पौत्र था, पौत्र। तो ये जो गुलाम कादिर था ये इतना बदमाश था कि इसने क्या किया, दिल्ली पर कब्जा कर लिया और इसने शाह आलम सेकंड की आंखें फुड़वा दी।
इसने क्या कर दिया, इसने शाह आलम सेकंड की आंखें फोड़वा ली और आंखें फोड़ने के बाद उसे कैद कर लिया और उसके बाद जो इसने दिल्ली में किया वो बताने में भी तकलीफ होती है। गुलाम कादिर एक ऐसा रुहेला सरदार था जो अमानवीय हरकतें करता था। उसने शाह आलम सेकंड की जो बूढ़ा था उसकी आंखें निकलवा ली। आंखें निकलवाने के बाद उसकी कई लड़कियों के साथ बलात्कार किया और उसकी जो बेगमों हैं उनके साथ बदसलूकी की। कहते हैं कि शाह आलम सेकंड के जो परिवार की कुछ लड़कियां थीं वो उन्होंने आत्महत्या करके अपनी जान बचाई। वो एक तरीके से अब बहुत बुरा, अगर आप कभी गूगल पर पढ़ेंगे या कहीं गुलाम कादिर के बारे में पढ़ेंगे तो एक अमानवीय व्यवहार शाह आलम सेकंड के परिवार के साथ किया। और सबसे बड़ी बात उसने क्या की, जरा ध्यान से सुनना। गुलाम कादिर ने क्या किया कि गुलाम कादिर को ये पता था कि वो एक रोहेला सरदार है और दिल्ली में मुगल शासकों का कोई ना कोई खजाना है। तो वो डेली क्या करता था, शाह आलम सेकंड को टॉर्चर करता था, उसके घर वालों को टॉर्चर करता था कि खजाना कहाँ है, वो शाही खजाना कहाँ छुपा हुआ है। और उसने जो है दिल्ली के कई तमाम जो महल थे उनको खुदवा कर फेंकवा दिया शाही खजाने के चक्कर में। और इतना आतंक मचाया कि शाह आलम सेकंड ऊपर वाले से दुआ करने लगा कि या तो मुझे उठा ले या फिर किसी को मेरी मदद के लिए भेज दे। तो इसी बीच महाजी सिंधिया थोड़ा सा संघर्षपूर्ण जीवन में थे, यानी उनका कुछ समय खराब चल रहा था। लेकिन फिर भी जब उनको जो है महाजी सिंधिया को जब पत्र आया किसका, शाह आलम सेकंड का, कि उनकी इतनी बुरी स्थिति हो चुकी है और उन्हें जो है मदद की आवश्यकता है, तो महाजी सिंधिया ने बड़ी तेजी से दिल्ली पर आक्रमण किया था। ये घटना थी 1788 के बाद, 88 की, यानी पुनः जो है वो दिल्ली जाते हैं और उन्होंने दिल्ली जाकर गुलाम कादिर को हराया और आखिरकार गुलाम कादिर की उन्होंने हत्या भी कर दी थी, यानी युद्ध में मार डाला। गुलाम कादिर मारा गया। अब आप एक बात बताइए, खुद ही बताइएगा कि जिस व्यक्ति की इतनी बुरी स्थिति उस गुलाम कादिर ने कर दी थी, उसकी आंखें फोड़ दी थी, उसकी बच्चियों के साथ रेप किया था, महल को खुदवा दिया था, उस व्यक्ति को जो व्यक्ति बचाएगा क्या वो उसका एहसान नहीं मानेगा? मानेगा या नहीं मानेगा? तो महाजी सिंधिया की इस काम से शाह आलम सेकंड बड़ा खुश हुआ और उसने क्या किया, उसने कहा कि आप ही हमारे वकील हो। वकील इस समय एक बड़ी पोस्ट होती थी लाइक वजीर, तो महाजी सिंधिया को उसने अपना वकील अपॉइंट कर दिया और एक और टाइटल दिया था जिसका नाम था अमीर उल उमरा। अमीर उल उमरा की उपाधि दी और उन्हें जो है अपना क्या बना दिया, वकील नियुक्त कर दिया। अब इसका एक छोटा सा मतलब और निकलता है, यानी शाह आलम सेकंड ने उन्हें अपना एक तरीके से वजीर बना दिया। इतना बड़ा पद था, इतना ज़्यादा भरोसा हो गया। तो अब जो मुगल सेना होगी, यानी जो शाह आलम सेकंड की जो सेना होगी, वो सेना भी किसके नीचे काम करेगी, वो सेना भी किसके नीचे काम करेगी, महाजी सिंधिया के निर्देशन में काम करेगी। फिर महाजी सिंधिया ने जो है काफ़ी सारे अभियान किए और पूरे उत्तर भारत, दिल्ली, अगर आप ये देखेंगे ना, मैंने अभी आपको बताया था, वो इसलिए नहीं बताया था कि यमुना नदी यानी पंजाब से लेके जो नर्मदा तक का इलाका है उसमें आप दिल्ली ले लीजिए, उत्तर प्रदेश ले लीजिए, मध्य प्रदेश ले लीजिए, पूरा का पूरा राजस्थान की कुछ रियासतें भी महाजी सिंधिया के अधिकार में आ चुकी थी, पंजाब से लेकर नर्मदा तक का क्षेत्र। तो अगर आपसे कोई पूछे इस समय दिल्ली पर किसका अधिकार है, तो दिल्ली पर महाजी सिंधिया का अधिकार है।
उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा, ठीक है, ऐसा मैं बस समझ सकता हूं। तो यहां पर लिखा हुआ है उन्होंने 1788 में पुनः मुगल शासक शाह आलम द्वितीय को गुलाम कादिर की कैद से मुक्त कराकर दिल्ली की गद्दी पर बैठाया और मुगल सम्राट ने उन्हें अपना वकील नियुक्त किया और अमीर उल उमरा की उपाधि दी। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो डायरेक्टली नहीं पर इनडायरेक्टली सतलज से लेकर नर्मदा तक का जो इतना विशाल भूभाग है जिसमें दिल्ली भी शामिल है, वो सिंधिया के अधिकार में है। और आपको एक और बात बताऊं कि जब आगे चल के महाजी सिंधिया का उत्तराधिकारी गद्दी पर बैठेंगे जिनका नाम दौलत राव सिंधिया है, तो उन्हीं के शासनकाल में अंग्रेज दिल्ली को कैप्चर करेंगे। अर्थात अगर मैं दूसरे शब्दों में कहूं तो जो दिल्ली का क्षेत्र है वो अंग्रेजों ने मुगलों से तो छीना ही छीना है, साथ में सिंधिया से भी छीना है, क्योंकि वो सिंधिया के अधिकार क्षेत्र में था। जब सिंधिया को हराया तो जो है, देखिए जनरली हम लोग ये पढ़ते हैं कि अंग्रेजों ने मुगल शासकों से अधिकार छीने, लेकिन अगर आप मराठाओं का इतिहास बहुत ध्यान से पढ़ेंगे और डिटेल में पढ़ेंगे तो आप ये पाएंगे कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक हर जगह पर मराठाओं की धाक थी, हर जगह पर मराठाओं का क्षेत्र था और हर क्षेत्र में मराठा काफ़ी प्रभावशाली थे। वो तो इनका दुर्भाग्य है कि ये आपस में लड़ते रहे, खासकर महाजी सिंधिया और नाना फडणवीस की मृत्यु के बाद जो होलकरों और सिंधिया के बीच में जो इतनी भयंकर खूनी संघर्ष हुआ है, उस संघर्ष ने मराठाओं का पतन कर दिया, वरना अंग्रेज भारत में कभी सुप्रीम पावर नहीं बन पाते। चर्चा करेंगे हम लोग होलकर डायनेस्टी में। उम्मीद करता हूं आपको ये वाला पॉइंट भी समझ में आ गया होगा। तो महाजी सिंधिया ने जो है दोबारा उसको गद्दी पर, यानी अगर आप देखेंगे तो अब शाह आलम सेकंड कैसे शासन कर रहा है, इतना दुर्भाग्यशाली शासक है कि कुछ समय इसने अंधा बनकर शासन किया। कैसा शासन किया? अंधा बनकर शासन किया। अब ये कुछ समय मराठाओं के संरक्षण में, देखिए इसकी जिंदगी कैसे निकली। पहले ये अंग्रेजों के संरक्षण में रहा, फिर मराठाओं के संरक्षण में आया और फिर 1803 में अंग्रेज पुनः इस पर अधिकार कर लेंगे, वो हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो इन्होंने अपनी सेना का यूरोपीय पद्धति से जो है प्रशिक्षण किया था और आगरा में एक तोपखाने का निर्माण किया था। ये इसलिए किया था जिससे उत्तर भारत में वो काफ़ी प्रभावशाली रहे। इनकी सेना में कुछ फ्रांसीसी अधिकारी थे जिन्होंने इनकी सेना को काफ़ी प्रशिक्षित किया था। महाजी सिंधिया की जो आखिरी विजय है वो अंतिम विजय लखेरी का युद्ध था सत्रह सौ तिरानवे में, और इस युद्ध में उन्होंने होलकरों की सेना को, तुकोजी राव को जो है पराजित कर दिया था। अब ये क्या चक्कर है, आपस में ही लड़ गए, यही तो इनके पतन का कारण है मराठाओं के। देखिए हुआ क्या था, एक्चुअली में महाजी सिंधिया बहुत प्रभावशाली होते जा रहे थे, तो नाना फडणवीस तक ये मैसेज भेजा जा रहा था कि महाजी सिंधिया उत्तर भारत में एक स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर रहे हैं, जबकि महाजी सिंधिया भी किसके एजेंट थे, पेशवा के, जो पूना में रहता था। तो वहां पर इनके खिलाफ षड्यंत्र होने लगा। अब जो महाजी सिंधिया जो थे वो राजपूताने में थे इस समय। इस समय वो राजपूतों से संघर्ष कर रहे थे, राजपूतानों, राजपूताना में व्यस्त थे। उसी समय क्या हुआ, जब उनकी राज, राजपूताना में धाक जमने लगी तो उसी समय होलकर उनसे ईर्ष्या करने लगे, क्योंकि उन्हें लगा कहीं ऐसा ना हो कि बहुत पावरफुल हो जाए और कल के दिन कंट्रोल ना हो। इसीलिए होलकरों की सेना ने 1793 में राजस्थान के लखेरी में उन पर हमला कर दिया, जिसमें महाजी सिंधिया ने इनको खदेड़ दिया, पराजित कर दिया। ये महाजी सिंधिया की अंतिम विजय थी और इसके बाद 12 फरवरी सत्रह सौ चौरानवे में पूना में इनकी मृत्यु हो गई। इनकी समाधि जो है पूना के एक गांव में बनी हुई है, बहुत खूबसूरत समाधि बनी हुई है। तो दोस्तों ये थे हमारे महाजी सिंधिया। लेकिन अभी सिंधिया वंश के और भी बहुत सारे शासक हैं जिनकी कहानी आप लोगों को मैं सुनाने वाला हूँ। एक छोटी सी बात और है, आप इसको भी देख लीजिए कि महाजी सिंधिया जब दिल्ली में थे और कई वर्ष उन्होंने उत्तर भारत को दिए, तो कहते एक मुस्लिम मुगल महिला उनके, उनसे संभवतः उनसे संभवतः या तो प्यार करती हो या उनके एक तरीके से संपर्क में आई, तो गन्ना बेगम नाम की एक मुस्लिम महिला थी जो उनसे उनको पसंद करती थी और महाजी सिंधिया ने गन्ना बेगम का इस्तेमाल जासूसी के तौर पर राजपूत राज्यों में किया था, परंतु बाद में गन्ना बेगम को आ, मार दिया गया और इनकी जो समाधि है, इनका जो मकबरा है वो मुरैना में बना हुआ है और इनका मकबरा बनवाया था महाजी सिंधिया ने। आप चाहें तो गूगल पे गन्ना बेगम और महाजी सिंधिया के संबंधों की चर्चा को पढ़ सकते हैं, संभवतः ऐसा कहते हैं। अब महाजी सिंधिया का कोई पुत्र नहीं था, महाजी सिंधिया की मृत्यु हो गई, तो उनके मरने के बाद जो व्यक्ति गद्दी पर बैठा उनका नाम था दौलत राव सिंधिया। दौलत राव सिंधिया 1794 में गद्दी पर बैठे, 1827 तक इन्होंने शासन किया। यह महाजी सिंधिया के दत्तक पुत्र थे। दत्तक पुत्र का मतलब है गोद लिए हुए बेटे, क्योंकि इनका कोई पुत्र नहीं था। देखिए सिंधिया डायनेस्टी के अध्ययन में मैंने एक बात बहुत नोटिस की, ज्यादातर जो सिंधिया शासक थे उनका खुद का पुत्र नहीं था, गोद लिए हुए पुत्र थे। ठीक है, तो दौलत राव सिंधिया का जो पुत्र है वो कौन थे? दत्तक पुत्र। हालांकि अगर हम बात करें महाजी सिंधिया की कई पत्नियां थीं, लेकिन महाजी सिंधिया की उनका खुद का कोई पुत्र नहीं था। तब उन्होंने जो है अपने एक भाई के पुत्र को, ठीक है, उसको गद्दी पर बिठाला जिसका नाम था दौलत राव सिंधिया। दौलत राव सिंधिया 1794 से 1827 तक शासन करते हैं। इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट पहला काम है गद्दी पर बैठते ही वो ये है कि इन्होंने 1810 में राजधानी जो है वो उज्जैन से ग्वालियर ट्रांसफर कर दी। कहाँ ट्रांसफर कर दी? ग्वालियर ट्रांसफर कर दी। संभवतः राजधानी ग्वालियर ट्रांसफर करने के पीछे एक छोटा सा रीजन था, वो रीजन मैं आपको बताता हूं अभी, आप समझ जाएंगे। ठीक है, तो इन्होंने कैपिटल चेंज कर दी। इन्हीं के समय होलकर और सिंधिया के बीच भयंकर संघर्ष हुआ। इस समय होलकरों का जो शासक था, जो इनके खून का प्यासा था, उनका नाम था यशवंत राव होलकर। जब हम यशवंत राव होलकर के इतिहास को पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि वो बहुत ही महान और मतलब इनके जैसा शासक तो कोई नहीं है। अगर हम बात करें महाजी सिंधिया के मरने के बाद और नाना फडणवीस के मरने के बाद, माधवराव के मरने के बाद, तो पूरे मराठा साम्राज्य में एक ही चमकता सितारा था, एक ही वीर साहसी और शक्तिशाली शासक था जिसका नाम था यशवंतराव होलकर। यशवंतराव होलकर के इतने चर्चे हैं कि इस समय उनसे अंग्रेज किसी भी सूरत में संधि करना चाहते थे। यानी ये बंदा बस ये कह दे कि मैं संधि करना चाहता हूं, अंग्रेज तैयार थे, वो भी कोई शर्त नहीं रखना चाहते थे। क्यों? क्योंकि इसे अंग्रेजों के द्वारा कंट्रोल करना मतलब मतलब आ, कोई असंभव काम करना, बहुत मुश्किल हुआ था यशवंतराव को कंट्रोल करना। मैं होलकर डायनेस्टी में आपको यशवंतराव की वीर गाथाओं के बारे में आपको पढ़ाऊंगा कि किस प्रकार यशवंतराव होलकर ने सिंधिया को परेशान किया, अंग्रेजों को कई बार हराया, ठीक है, और राजपुताने और सिखों पर अपनी धाक जमाने का प्रयास किया जाटों के सहयोग से। वो सारी बातें हम लोग बाद में करेंगे। अब इनके समय एक छोटी सी चीज होती है कि इन्हीं के समय क्योंकि संघर्ष हुआ तो यशवंतराव होलकर ने दौलतराव सिंधिया यानी हमारे शासक और पेशवा बाजीराव टू की संयुक्त सेना को 1802 में पराजित कर दिया था। कब पराजित कर दिया? 1802 में पराजित कर दिया। उसका एक छोटा सा कारण भी और छोटा सा किस्सा है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए हो क्या रहा था, क्योंकि अब हमारे पास थोड़ा स्पेस की कमी पड़ रही है और मैं अगली बार इसमें कुछ ब्लैंक स्लाइड रखूंगा जिसमें मैं लिखकर समझाऊं, क्योंकि मुझे लिखकर समझाना ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए पूना में एक्चुअली में चल क्या रहा था, ये पूना है। देखिए इस पूना में दो मेन व्यक्ति थे, ठीक है। एक व्यक्ति का नाम था यशवंतराव होलकर, क्या नाम था? यशवंतराव होलकर, और एक व्यक्ति का नाम था दौलतराव सिंधिया। ये थे वहां के मराठा संघ के सदस्य यानी सरदार। और पूना में जिनका शासन था वो थे बाजीराव टू, जो इस समय मराठा पेशवा थे। बाजीराव सेकंड मराठाओं में सबसे अयोग्य व्यक्ति है। पूरे मराठा इतिहास को पढ़ने के दौरान सबसे ज़्यादा लाचार और अयोग्य व्यक्ति मुझे बाजीराव टू नजर आया, जिसमें मुझे आ, ये कहना तो नहीं चाहिए, परंतु मराठाओं के पतन में इतिहासकार भी यही कहते हैं, मराठाओं के पतन में उनको बर्बाद करने में अगर किसी व्यक्ति का हाथ है तो वो बाजीराव टू है। तो बाजीराव टू क्या करते थे कि पूना का जो दरबार था उसमें यशवंतराव होलकर और दौलतराव सिंधिया के बीच एक तरीके से उनको लड़ा रहे थे। लड़ाने का कारण क्या था कि जो बाजीराव सेकंड है वो सिंधिया का साथ दे रहे थे। किसका साथ दे रहे थे? सिंधिया का। ये दोनों साथ साथ थे और ये होलकर को दबाना चाहते थे क्योंकि होलकर, यशवंतराव होलकर बहुत शक्तिशाली थे। तो इन लोगों ने मिलकर क्या किया कि जब मालवा में, ध्यान से सुनना मेरी बात को, जब मालवा में होलकर और सिंधिया आपस में लड़ रहे थे उसी समय क्या हुआ था कि यशवंतराव होलकर के एक भाई थे जिनका नाम था बिठूजी होलकर। तो बिठूजी होलकर जो थे इस समय पूना में होते हैं। तो बाजीराव टू सिंधिया के एक सरदार के कहने पर उनको हाथी के पैरों तले कुचलवा देता है। यानी बाजीराव सेकंड के द्वारा अपने खुद के मराठा सरदार, वो भी यशवंतराव जैसे शासक के भाई को 200 कोड़े पड़वाए और गिरफ्तार करके उसे हाथी के पैरों तलक एक दो घंटे तक को चलवाया और बुरी तरीके से हत्या करवा दी। इससे यशवंत राव का खून खौल गया। किसका खून नहीं खौलेगा, सगा भाई था विठू जी। तो यशवंतराव होलकर ने अपनी पूरी ताकत के साथ पूना पर हमला कर दिया। किस पर हमला कर दिया? पूना। तो पूना में कौन कौन थे? दौलतराव सिंधिया और बाजीराव सेकंड पूना में थे और यशवंतराव होलकर ने 1802 में दोनों की संयुक्त सेना को पराजित कर दिया। और यही वो पल है, यही वो क्षण है जिसने मराठाओं का जो है पतन निश्चित किया। देखिए कैसे, क्योंकि 1802 में जो बाजीराव टू जो पेशवा थे, जो मराठाओं के अंतिम पेशवा हैं, ये भागकर अंग्रेजों की शरण में चले गए। कहाँ चले गए? अंग्रेजों की संरक्षण में। और अंग्रेजों से इन्होंने रिक्वेस्ट की कि भैया हमारा पूना जो है हमारे एक सरदार ने छीन लिया है, कृपया हमें दोबारा बैठा लिए, हमसे दोस्ती कर लीजिए, हमसे मित्रता कर लीजिए। तो बाजीराव टू इसने अंग्रेजों से सहायक संधि स्वीकार कर ली और यही सहायक संधि जो है जिसने मराठाओं के मान सम्मान को, स्वाभिमान को, उनकी वीरता को बेच दिया। कैसे, जरा सुनिए। यशवंतराव होलकर के द्वारा जब पूना में पेशवा और दौलतराव सिंधिया की सेना को पराजित कर दिया और पूना पर अधिकार कर लिया गया, तो उसने जो है विनायक राव जो बाजीराव टू के भाई का लड़का था उसको पेशवा घोषित कर दिया। अब बाजीराव टू का बीपी बढ़ गया, वो टेंशन में आ गया, बोला यार मैं क्या करूं, अब तो मैं पेशवा भी नहीं। तो उसने वेलेजली से मदद मांगी। किससे मदद मांगी? लॉर्ड वेलेजली जो इस समय सहायक संधि चला रहा था, तो लॉर्ड वेलेजली से उन्होंने मदद मांगी और 1802 में उन्होंने वसीन की संधि कर ली। और इस संधि के द्वारा उन्होंने मराठाओं के मान सम्मान स्वाभिमान को, उनकी वीरता को अंग्रेजों की गोदी में रख दिया और यहीं से मराठाओं का पतन शुरू होता है। जब ये खबर मराठा सरदारों को लगी, चाहे सिंधिया हो चाहे होलकर हो और नागपुर के भोसले, तो वो सब अपनी तलवारें खींच लेते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने सभी मराठाओं को एक तरीके से अंग्रेजों का गुलाम बना दिया। उन्होंने अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार कर ली। तो पेशवा ने अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार कर ली, मतलब हर मराठा ने कर ली। तो सभी जो मराठा सरदारों ने अपनी तलवार खींच ली और 1803 में अंग्रेजों के खिलाफ अपने अपने क्षेत्र में युद्ध छेड़ दिया और शुरू होता है द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, जो 1803 से 1805 चला। परंतु इस युद्ध में होलकर तटस्थ बने रहे। होलकर क्या बने रहे? क्योंकि देखिए प्रॉब्लम क्या है, यही तो मराठाओं के पतन का कारण है। यशवंतराव होलकर और दौलतराव सिंधिया एक दूसरे के खून के प्यासे थे, जबकि इस समय इन दोनों को साथ में अंग्रेजों से लड़ना था, लेकिन वो क्या रहा था, ये एक दूसरे की शकल नहीं देखना चाहते, एक दूसरे से इतना प्रॉब्लम थी इनको। तो यशवंतराव होलकर साइड हो गए। अब भोसले जो थे नागपुर के, जिनका नाम था रघुजी भोसले, रघुजी भोसले और दौलतराव सिंधिया ने दोस्ती कर ली। दोनों ने मिलकर जो है अंग्रेजों को रोकने का प्रयास किया, पर अंग्रेज जो इतनी तेजी से आगे बढ़े और उन्होंने जो है दोनों की सेना को हरा दिया। फिर बाद में सिंधिया को अकेले और भोसले को भोसले को अलग हराया। और इसी समय इन्होंने जो है सिंधिया से एक संधि की थी जिसको बोलते हैं सुरजी अर्जन गांव की संधि। ये सुरजी अर्जन गांव की जो संधि है वो 1803 में हुई थी और इस संधि के द्वारा दौलत राव सिंधिया ने अंग्रेजों से सहायक संधि कर ली और अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार कर ली। यानी इस प्रकार सिंधिया ने भी सरेंडर कर दिया, भोसले ने भी सरेंडर कर दिया। अब एक व्यक्ति बचा इकलौता जिसका नाम है यशवंतराव होलकर। अंग्रेजों ने अपनी एड़ी से लेकर चोटी, उत्तर से लेकर दक्षिण, पूरब से लेकर पश्चिम पूरा जो राजमा लिया, परंतु वो यशवंतराव होलकर को कंट्रोल नहीं कर पाए। और ये यशवंतराव होलकर की जो कहानी है मैं आपको होलकर डायनेस्टी में पढ़ाऊंगा। जब अंग्रेज इतने ज़्यादा लाचार और परेशान हो गए, उस कंडीशन में जाकर जो है उन्होंने उस समय एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग जो है यशवंतराव होलकर को हो जाती है और यशवंतराव होलकर को जो संधि का ऑफर दिया जाता है उसको एग्री कर देते हैं, लेकिन उस संधि में उन्होंने सहायक संधि की शर्तों को नहीं माना था। इसीलिए आज के बाद कभी भी आपसे पूछा जाए किस मराठा शासक ने या किस मराठाओं ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, वो थे होलकर। ग्वालियर के सिंधिया हो, नागपुर के भोंसले हो, बड़ौदा के गायकवाड़ हो, इन सभी ने सहायक संधि स्वीकार कर ली। केवल एकमात्र थे जिन्होंने सहायक संधि स्वीकार नहीं की, जिनका नाम था होलकर और उनका शासक था यशवंतराव होलकर। यशवंतराव होलकर की लगातार विजयों और उसके पराक्रम के कारण और उससे अंग्रेज बिना किसी शर्त के संधि करने के लिए तैयार थे, इन्हीं उपलब्धियों के कारण उन्हें मराठाओं का नेपोलियन कहते हैं। तो मराठाओं का नेपोलियन किसे कहते हैं? यशवंतराव होलकर को, जिसे हम होलकर डायनेस्टी में कवर करेंगे। तो ये सुरजी अर्जन गांव की संधि हो गई और इस प्रकार अंग्रेजों ने जो है सहायक संधि स्वीकार कर, अ, सिंधिया ने सहायक संधि स्वीकार कर ली। ये दौलतराव सिंधिया के सीन हो जाते हैं। इसके बाद एक छोटा सा घटनाक्रम और होता है, इसको भी समझ लीजिए। ये भी आपके लिए देखिए, जिन्हें MPPSC देना है संभवतः उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और संधि अंग्रेजों ने की थी, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं पहले ही लिख दे रहा हूं, आपको याद रखना है। 1817 में अंग्रेजों ने, यानी लॉर्ड हेस्टिंग इस समय गवर्नर जनरल बनकर आया था, उसने जो है दौलतराव सिंधिया के साथ एक संधि की। इस संधि में लॉर्ड हेस्टिंग ने पिंडारियों के विरुद्ध दौलतराव सिंधिया को सहयोग देने के लिए मना लिया। यानी इस संधि के द्वारा दौलतराव ने अंग्रेजों को पिंडारियों के विरुद्ध सहायता देने की बात की। अब ये पिंडारी अलग से आ गए इसमें, अब आपको पिंडारी बताने पड़ेंगे। देखिए पिंडारी कौन होते हैं, पिंडारियों का मतलब क्या है कि जो पिंडारी थे ना, इनका एक अपना ही एक हिसाब किताब है। ये लुटेरों का समूह था। किनका? ये लुटेरों का एक समूह था जो पहले मराठाओं के साथ लूटपाट करते थे। यानी जब मराठा किसी क्षेत्र पर आक्रमण करने के लिए जाते थे तो वो पिंडारियों को बुलाते थे और लूटे हुए धन का एक हिस्सा इनको दे देते थे, पिंडारी मौज मस्ती करके उड़ा देते थे। लेकिन इस समय क्या था कि लॉर्ड हेस्टिंग जब आया तो उस समय मराठा एक तरीके से चरम पर था और उनका पतन भी होने वाला था। तो लॉर्ड हेस्टिंग चाहता था कि मराठाओं की शक्ति को नष्ट किया जाए, पर उसके पहले जरूरी था कि वो पिंडारियों को नष्ट किया जाए, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि पिंडारी और जो मराठा हैं वो मिलकर अंग्रेजों पर हमला कर दें, तो इस प्रकार अंग्रेजों की सत्ता नष्ट हो सकती थी। इसलिए उसने क्या किया कि दौलत राव सिंधिया को 1817 में एक संधि के लिए एग्री किया और संधि में मनाया कि वो पिंडारियों के विरुद्ध जो है अंग्रेजों का साथ देंगे, और ऐसा हुआ भी और दौलत राव सिंधिया ने ऐसा किया भी।
दौलत राव सिंधिया की पत्नी थी, आप लोगों को याद रखना है, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था उज्जैन के प्रसिद्ध गोपाल मंदिर का निर्माण दौलत राव सिंधिया की पत्नी ने करवाया था और ये आपको वेरी इंपॉर्टेंट लगाकर याद रखना है। और दौलत राव सिंधिया की पत्नी का नाम था वैजाबाई सिंधे। तो अगर हम दौलत राव सिंधिया में से हाईलाइट अगर निकालें तो तीन चार बा-, बातें बहुत इंपॉर्टेंट निकल कर आती हैं। कैपिटल उज्जैन से ग्वालियर ले गए, उन्होंने ग्वालियर को क्यों ले गए थे कैपिटल, आपको समझ में आया? Because of Holkar. होलकरों के लगातार हमले मालवा में, लगातार उज्जैन पर आतंक की वजह से वो अपनी कैपिटल को एक दूर दुर्गम क्षेत्र में यानी ग्वालियर, जहां से मैं बिलोंग करता हूं, तो ग्वालियर में जो है मेरे घर के बगल में वो किला है जहां पर उनकी ये कैपिटल थी, यानी जहां पर वो रहते थे। तो 1810 में उन्होंने अपनी कैपिटल जो है शिफ्ट कर दी थी because of, uh, Holkars. और सेकंड जो इंपॉर्टेंट बात है वो सुरजी अर्जन गांव की संधि 1803 में किसके बीच हुई थी, तो आपको याद रखना अंग्रेजों और दौलत राव सिंधिया के बीच। अंग्रेजों में अगर आपको नाम याद रखना हो तो लॉर्ड वेलेजली इस समय गवर्नर जनरल था। तीसरी महत्वपूर्ण बात, ग्वालियर की संधि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सीधा आ सकती है। ग्वालियर की संधि प्री और मेंस में किस किस के बीच हुई थी? 1817 दौलत राव सिंधिया और लॉर्ड हेस्टिंग के बीच हुई थी। पिंडारियों के विरुद्ध सहायता करने की बात को एक्सेप्ट कर लिया। अब दोस्तों हम लोग इसके आगे जो है चर्चा करने वाले हैं कि इसके आगे का घटनाक्रम क्या हुआ। देखिए पिंडारियों के बारे में यहाँ लिखा हुआ है, मैं चाहूंगा इस पीडीएफ को, इस स्लाइड को आप लोग खुद पढ़ लीजिएगा, क्योंकि पिंडारियों पर हम लोग अगर चर्चा करेंगे तो संभवतः हमारी बात लंबी जा सकती है। तो हुआ क्या था कि पिंडारी एक अर्धधार्मिक संप्रदाय था जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों थे। इसके कुछ लीडर थे जिसमें मोहम्मद वासिल, चीतू और करीम खां थे। लॉर्ड हेस्टिंग ने 1,13,000 की एक आर्मी तैयार की और पिंडारियों का दमन करने के लिए जो है उसको भेज दिया। तो ज़्यादातर जो पिंडारी लीडर थे वो मारे गए। इसमें से एक पिंडारी लीडर को जो है उन्होंने पकड़कर उसे उसने सरेंडर कर दिया था, तो एक ज़मीन का भूभाग दे दिया था और संभवतः उस जागीर का नाम था टोंक। टोंक आपने सुना होगा, राजस्थान में है। तो टोंक की जो जागीर है एक पिंडारी नेता को दे दी गई थी और बाकी के जो पिंडारी लीडर हैं उनकी डेथ हो गई। तो इस प्रकार 1800 इस प्रकार जो है लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना है पिंडारियों का दमन। एग्जाम में पूछा भी जाता है किस गवर्नर जनरल ने पिंडारियों का दमन किया? लॉर्ड हेस्टिंग। किसने मराठाओं का दी एंड किया? लॉर्ड हेस्टिंग। क्योंकि मराठाओं का दी एंड भी लॉर्ड हेस्टिंग ने 1818 में कर दिया था। पेशवा के पद को समाप्त कर दिया, पूना पर अधिकार कर लिया और सतारा की गद्दी शिवाजी के वंशज प्रताप सिंह को दे दी और नाना जो आपके बाजीराव टू थे उनको पेंशन पर बिठूर भेज दिया। तो अब हम लोग बात करेंगे दौलतराव सिंधिया के आगे। उम्मीद करता हूं आपको यहां तक समझ में आया होगा। एक बार हाईलाइट देख लेते हैं। सबसे पहले हमने चर्चा की रानोजी सिंधिया। रानोजी सिंधिया के बाद कुछ उत्तराधिकारी हुए जिनमें जयप्पा राव सिंधिया, जनकोजी राव सिंधिया, कादरजी राव सिंधिया, माधव, मानाजी राव सिंधिया। उसके बाद महाजी सिंधिया। महाजी सिंधिया को हमने डिटेल में पढ़ लिया। महाजी सिंधिया के बाद गद्दी पर बैठे थे कौन? दौलत राव सिंधिया। और दौलत राव सिंधिया के बाद अब हमारी कहानी में एक नया किरदार जुड़ने वाला है, एक नया शासक जुड़ने वाला है जिनका नाम है जनकोजी राव सिंधिया। तो दोस्तों जनकोजी राव सिंधिया तो एक पहले भी आए थे, तो ये जनकोजी राव कौन हो जाएंगे? सेकंड हो जाएंगे। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
याद रखिएगा, ये फर्स्ट सेकंड का चक्कर क्या होता है? फर्स्ट सेकंड का चक्कर ही यही होता है कि जब किसी कुल में, किसी राजा के कुल में पहले किसी उसी नाम का कोई राजा बड़ा और अच्छा राजा रह चुका होता था तो अपने बच्चों को उन्हीं के नाम पर रखा जाता था। इसलिए जब वो सेकंड टाइम आते तो सेकंड, थर्ड टाइम आएंगे तो तृतीय। इस प्रकार इस तरीके के नाम हमको देखने को मिलते हैं। इन्होंने 1827 से 43 तक शासन किया। दौलत राव सिंधिया की मृत्यु 1827 में हुई और उनके बाद उनका दत्तक पुत्र जनकोजी राव गद्दी पर बैठा। इनके साथ भी एक समस्या थी। समस्या क्या थी? सेम वही समस्या कि जनकोजी राव की जब मृत्यु हुई तो उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं था, याद रखिएगा। और इस प्रकार उन्होंने एक पुत्र को गोद लेकर गद्दी पर बिठाया। अच्छा, इनका पुत्र क्यों नहीं था? एक्चुअली में क्या था कि इनकी जो पत्नी थी उनकी उम्र इस समय तेरह वर्ष थी और उस समय आ, वो मतलब उन्होंने किसी बच्चे को जन्म नहीं दिया, ठीक है, बहुत छोटी थी। और जनकोजी राव की उम्र भी बहुत ज़्यादा नहीं थी और इनकी जो है अठारह सौ सत्ताईस में, सॉरी अठारह सौ तैंतालीस में इनकी मृत्यु हो जाती है। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ तक मुझे लगता है आपको लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, <laughs> उम्मीद कर सकता हूँ। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे कि आगे मैं आपको लगातार इस तरह के लेक्चर आपको देता रहूँ। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगली स्लाइड क्या कहती है, देखिए ये वो व्यक्ति है जिसने एक तरीके से, अब परिस्थितियां कह लो या कुछ भी घटनाक्रम कह लो, केवल एक मछली तालाब को गंदा कर देती है। यानी वो मराठा शासक जो दुर्भाग्यपूर्ण कह लो या कुछ भी कह लो, जिसकी वजह से आज तक, आज की राजनीति में भी सिंधिया को गाली दी जाती है, सिंधिया को गद्दार कहा जाता है, because of Jayajirao Scindia. Jayajirao Scindia जो है गद्दी पर कब बैठे? 1843 से लेकर 1846 में गद्दी पर बैठे। अब ये जो है ये जनकोजी राव सिंधिया के दत्तक पुत्र थे। कौन थे? ये जनकोजी राव सिंधिया के दत्तक पुत्र थे, ठीक है। इनके शासनकाल की घटनाएं तो जनरली आप लोगों को पता होगी बहुत अच्छे से, ठीक है। अब इनके शासनकाल में क्या हुआ, सबसे पहले देखते हैं ये बदनाम क्यों है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये बदनाम क्यों है कि इनके समय जो सबसे बड़ी घटना घटी थी वो थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई और भारत में तमाम जो राजा थे जिनकी रियासतें छीनी गई थी या जो जमींदार थे उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया, तो उस समय मराठा राज्य की जो कमान थी वो जयाजी राव सिंधिया के हाथों में थी, जो कि जनकोजी राव सिंधिया सेकंड के दत्तक पुत्र थे। तो अब हुआ क्या, जब इनके क्षेत्र में विद्रोह होता है और रानी लक्ष्मीबाई ग्वालियर की तरफ आती हैं तो इनके एक मंत्री थे जिनका नाम था दिनकर राव, और दिनकर राव और इन्होंने, देखिए ये लिखा हुआ है इन्होंने और इनके मंत्री दिनकर राव, इनका नाम याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके जो मंत्री थे दिनकर राव ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों का साथ दिया। यही वो केवल अकेली घटना है जिसकी वजह से मराठाओं पर इतना, यानी खासकर सिंधिया डायनेस्टी को आज तक जलील किया जाता है, आज तक उन्हें गद्दार कहा जाता है, आज तक उन्हें बोला जाता है कि उन्होंने गद्दारी की थी जिसकी वजह से ऐसा हुआ था।
देखिए, अगर हम बात करें सिंधिया समर्थक कुछ इतिहासकारों की या विद्वानों की, तो वो यहाँ पर एक अलग तर्क देते हैं। देखिए, मैं तर्क दे रहा हूं, आप समझदार हैं, आप कोई भी तर्क समझिए, कोई दिक्कत नहीं है। सिंधिया समर्थक जो लोग हैं वो एक तर्क देते हैं कि एक्चुअली में जब जयाजी राव सिंधिया गद्दी पर बैठे 1843 में और सत्तावन में क्रांति हुई, उस समय जयाजी राव को वास्तविक सत्ता नहीं दी गई थी। Is that clear? यानी उस समय जयाजी राव सिंधिया केवल नाम मात्र के शासक थे, अंग्रेजों के द्वारा उनको अधिकार नहीं दिया गया था गद्दी का, क्योंकि अंग्रेज उनको गद्दी नहीं देना चाहते थे। अगर आप ध्यान दें तो वो दत्तक पुत्र हैं। तो कहते हैं कि जब जनकोजी राव सिंधिया की मृत्यु हुई, छोटी सी मैं कहानी आपको बता रहा था कि जब जनकोजी राव सिंधिया की जब मृत्यु होती है तो उनकी जो, उनका कोई पुत्र नहीं था, तो इसी समय जब वो मरने वाले थे तो इसी समय उनके एक मराठा सरदार ने अपनी बुद्धि का प्रयोग किया। एक आंग्रे नाम के सरदार थे, उन्होंने क्या किया, एक बालक को जो एक मराठा सरदार का लड़का था आनंद राव, हनुमंत राव का शायद, तो उनके जो लड़के थे उनका नाम रख दिया गया क्या, जयाजी राव सिंधिया, और गद्दी दे दी गई। तो जयाजी जयाजी राव सिंधिया को क्योंकि अचानक गद्दी मिली और वो भी दत्तक पुत्र थे, इसीलिए अंग्रेज उनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे। उन्होंने कुछ विरोध भी किया और कहते हैं कि उन्होंने दिनकर राव को वहां पर हेड बना दिया। कुल मिलाकर अगर हम सिंधिया समर्थकों की बात करें तो वो जो सारा दोष है वो दिनकर राव के ऊपर मढ़ देते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जयाजी राव स्वतंत्र शासक नहीं थे, उनके खुद के स्वयं के निर्णय नहीं थे, इसीलिए दिनकर राव इस समय मेन थे और दिनकर राव ने अंग्रेजों का नेतृत्व की, अंग्रेजों की तरफ से जो है आ, उनका समर्थन किया था। तो इस प्रकार अब जो भी रीजन रहे हों, लेकिन अगर हम इनके शासनकाल की कुछ और घटनाएं देखते हैं तो उससे स्पष्ट हो जाता है कि संभवतः जयाजी राव सिंधिया ने अपनी मर्जी से जो है अंग्रेजों का साथ दिया था। देखते हैं आगे। एग्जाम के लिए सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट तो यही है। इसके बाद अगला सेंटेंस है, इन्होंने अपने खजांची, इन्होंने अपने खजांची जिस जिनका नाम था अमरचंद बांठिया, तो अमरचंद बांठिया को सराफा बाजार में फांसी पर लटका दिया था। ओहो, तो बहुत दिक्कत हो गई भाई, क्यों लटका दिया? देखो, आप सब जानते हैं रानी लक्ष्मीबाई का सीन। रानी लक्ष्मीबाई जब झांसी से आई तो उन्होंने ग्वालियर के किले पर अधिकार कर लिया, और जब उन्होंने ग्वालियर के किले और महल पर अधिकार कर लिया तो उस समय जब उन्होंने ग्वालियर को कैप्चर किया था, ठीक है, जब उन्होंने ग्वालियर पर कब्जा किया तो उस समय जो जयाजी राव सिंधिया थे और उनके जो मंत्री वगैरह थे वो भाग जाते हैं आगरा अंग्रेजों के साथ। तो उस समय जो होता है ना, वो खजांची, खजांची मतलब जो खजाने का प्रमुख था जिसका नाम था अमरचंद बांठिया, इसने क्या किया कि खजाने की चाबी रानी को दे दी और रानी के आदेश पर खजांची अमरचंद बांठिया ने जो शाही खजाना था उसमें से सैनिकों को पैसे बांट दिए, खजाना लुटा दिया। अब कुछ समय बाद जब अंग्रेजों ने रानी लक्ष्मीबाई पर काउंटर अटैक किया। रानी लक्ष्मीबाई की जो डेथ हो जाती है ग्वालियर में, आप सब जानते हैं उनकी समाधि बनी है। रानी लक्ष्मीबाई के टॉपिक में रानी लक्ष्मीबाई को समझेंगे, क्योंकि अभी हम रानी लक्ष्मीबाई की बात नहीं कर रहे हैं। तो रानी लक्ष्मीबाई की जब मृत्यु हो जाती है तो फिर से जयाजीराव सिंधिया शासन करते हैं। जब वो शासन करते हैं तो उनको पता चलता है कि भाई ये जो अमरचंद बांठिया है इसने खजाने की चाबी दे दी थी, तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि हम आदेश देते हैं पेड़ पर लटका दो, और इस प्रकार सराफा बाजार में ग्वालियर के इनको फांसी पर लटका दिया गया। ये घटना बताती है कि संभवतः जयाजीराव सिंधिया अंग्रेजों के समर्थक थे। आगे और देखते हैं। इसके बाद एक और घटना आप देखिएगा, अंग्रेजों द्वारा इनको इनाम स्वरूप एक उपाधि दी गई थी, that is George. कौन सी उपाधि दी गई? यानी अंग्रेजों ने इनका सहयोग करने के कारण इन्हें जॉर्ज की उपाधि से सम्मानित किया था। किसकी उपाधि से सम्मानित किया था दोस्तों? जॉर्ज की उपाधि से सम्मानित किया था। तो एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट ये बन सकता है कि किस सिंधिया शासक को जॉर्ज की उपाधि ब्रिटिश सरकार द्वारा या अंग्रेजों के द्वारा दी गई थी, तो आप बताएंगे वो है जयाजीराव सिंधिया। जयाजीराव सिंधिया का शासनकाल 1843 से 86 रहा। इनके मंत्री दिनकर राव थे। दिनकर राव एक बड़ा नाम है, ध्यान दीजिएगा, याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों के समर्थक थे। अमरचंद बांठिया को फांसी की सजा। अब इसके बाद का जो घटनाक्रम है वो देखिए। जयाजीराव सिंधिया के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि इन्होंने ही ग्वालियर में जयविलास पैलेस 1872, जयविलास पैलेस का 1872 के आसपास संभवतः निर्माण करवाया, जिसके वास्तुकार माइकल फ्लोज थे। याद रखना ये वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है कि जयविलास पैलेस के वास्तुकार कौन थे। जयविलास पैलेस एक ऐसा महल है जो इटालियन शैली में बना हुआ है, 300 से ज़्यादा कमरे हैं, बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप कभी भी ग्वालियर आइएगा तो आप जयविलास पैलेस जरूर घूमिएगा। वहाँ का जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाली चीज़ है वो वहाँ का दरबार हॉल है। यानी वो दरबार हॉल जिसमें सिंधिया राजा बैठा करते थे, उस दरबार हॉल की छत पर, किस पर, उस दरबार हॉल की छत पर 500 किलो सोना लगा हुआ है। कितना? आप गूगल पे भी या यूट्यूब पर 500 किलो सोने, 500 किलो सोने से इसकी छत को बनवाया गया था, इसकी छत को लगा हुआ है, ये देखेंगे आप, बहुत ही गोल्डन कलर का दिखता है और उसके बीच में एक इतना खूबसूरत झूमर लटका हुआ है। जब आप दरबार हॉल, दरबार हॉल में एंटर करेंगे तो इस झूमर को और दर, इसकी छत को देखकर और वहाँ पर जो चेयर वगैरह और जो चीज़ें डली हुई उनको देखकर आपको इतना अच्छा लगेगा जैसे आप किसी रॉयल उसमें आ गए, यानी उसी ज़माने में आ गए। फिर इसके बाद इस दरबार हॉल को एक और खूबसूरत चीज़ चार चांद लगाती है, वो है यहाँ पर रखी हुई चांदी की ट्रेन। इस चांदी की ट्रेन की एक विशेषता है कि इस चांदी की ट्रेन से जो है खाना सर्व होता है, ठीक है, क्या होता है, इससे खाना सर्व होता है।
और आज भी सिंधिया जब उनके रिलेटिव या कोई फंक्शन होता है तो इसी डाइनिंग हॉल पर चांदी की ट्रेन से जो है खाना सर्व होता है, जो इस तरीके से चलती रहती है। जो आपको चाहिए उठाइए, रुक जाइए, रखिए, चलने लगेगी। तो ये सारी चीज़ें आपको जयविलास पैलेस में मिलेंगी। तो इतना भव्य जयविलास पैलेस संभवतः इनको, क्योंकि अंग्रेज़ों के द्वारा भी काफ़ी कुछ इनाम में दिया गया था, वो भी आपको याद रखना है। एक और महत्वपूर्ण बात आपको बता रहा था, ब्रिटिश शासनकाल में केवल पांच रियासतें ऐसी थीं जिनमें एक सिंधिया रियासत थी जिनको 21 तोपों की सलामी दी जाती थी। 21 तोपों की सलामी यहाँ के राजा को दी जाती थी, केवल पांच रियासतों में नाम था, यानी ये बहुत बड़ी रियासत थी। ठीक है, यह पैलेस पूर्णतः इटालियन शैली में बना है। इसमें लगभग 300 कमरे हैं और इसका सबसे खूबसूरत भाग है दरबार हॉल, जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया। ठीक है, तो यहाँ के बारे में ये संभवतः किसने बनवाया था? जयविलास पैलेस, तो आप बताएंगे महाराजा जयाजीराव सिंधिया। हालांकि आप अगर कहीं और सर्च करेंगे तो कोई दूसरा नाम आपको मिल सकता है, but Jayajirao Scindia was the right answer. एक और चीज़ है, वर्तमान में इसके जो 35 कमरे यानी 300 कमरे में से 35 कमरों को म्यूजियम बना दिया गया है और इन्हीं 35 कमरों में आप यहाँ पर टिकट लेकर घूम सकते हैं, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। और इसी में एक शामिल है दरबार हॉल। तो 35 कमरों में इसको म्यूजियम बना दिया गया है और वर्तमान में जयविलास की कीमत संभवतः 4000 से 5000 करोड़ है, है ना? कितनी है? केवल एक महल की कीमत 4000 से 5000 करोड़ है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये है जयविलास पैलेस। तो ये थे हमारे कौन? जयाजीराव सिंधिया, जिनके समय अठारह सत्तावन की क्रांति हुई। मंत्री का नाम दिनकर राव था, खजांची अमरचंद बाठिया, जिन्हें फांसी पर लटका दिया गया, जॉर्ज की उपाधि से सम्मानित किया गया, जयविलास पैलेस का निर्माण करवाया गया, जिसके आर्किटेक्ट का नाम था माइकल फिलोज। अब जयाजीराव सिंधिया के बाद गद्दी पर कौन बैठे, थोड़ा सा उनकी भी बात हम लोग कर लेते हैं। जयाजीराव सिंधिया के बाद जो व्यक्ति गद्दी पर बैठे उनका नाम है माधवराव प्रथम। ध्यान से देखिएगा, माधवराव प्रथम सिंधिया वंश के एक बहुत ही महत्वपूर्ण और महान शासक आप कह सकते हो। मतलब इनके शासनकाल में अगर मैं ये कहूं कि इनके शासनकाल में ग्वालियर, इनके शासनकाल में ग्वालियर का गोल्डन पीरियड था तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। कैसे, चर्चा करते हैं। इनके शासनकाल में ग्वालियर का जो है गोल्डन पीरियड था। मैं ग्वालियर की बात कर रहा हूं केवल, ठीक है, याद रखिएगा। क्या 1886 में जयाजीराव सिंधिया के मरने के बाद उनके पुत्र गद्दी पर बैठे? ये हाँ दोस्तों, ये जयाजीराव सिंधिया के पुत्र थे। अभी तक अगर आपने नोटिस किया हो तो ज्यादातर मराठा शासकों के जो पुत्र यानी सिंधिया वंश के जो राजा हैं उनके दत्तक पुत्र यानी खुद के पुत्र गद्दी पर नहीं बैठे, परंतु ये जयाजीराव सिंधिया के पुत्र थे, इनका नाम था माधवराव प्रथम। ठीक है, अब क्या क्या इन्होंने किया तो देखिए, कहते हैं कि इनके शासनकाल में 1905 में भयंकर अकाल पड़ा।
क्या पड़ा? भयंकर अकाल। जब भयंकर अकाल पड़ा तो कृषि प्रभावित हुई, तो इन्होंने क्या किया, एक विकल्प के तौर पर अपनी प्रजा को पशुओं का व्यापार करने की परमिशन दी। पशुओं, पशु व्यापार को प्रमोट करने का जो है क्या किया, एक आइडिया दिया। और 1905 में ग्वालियर मेले का, जो ग्वालियर का इतना प्रसिद्ध व्यापार मेला है, आप सबने सुना होगा एमपी में, तो 1905 में ग्वालियर का व्यापार मेला प्रारंभ होता है। परंतु उसका प्रारंभ किस तौर पर होता है, एक पशु मेले के तौर पर होता है। यानी वे किसान जिनके यहाँ अकाल पड़ा है, कृषि प्रभावित हुई है, वो अपने पशुओं को बेचकर उस समय कुछ धन अर्जित कर सकते हैं। तो इस प्रकार ग्वालियर व्यापार मेले की शुरुआत 1905 में माधवराव प्रथम के शासनकाल में होती, जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। इनका दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है जो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ये पहले ऐसे मराठा, पहले ऐसे सिंधिया शासक हैं जिन्होंने शिवपुरी को, शिवपुरी को बहुत महत्व दिया और ग्रीष्मकालीन राजधानी किसको बनाया, शिवपुरी को बनाया। इनके शासनकाल में शिवपुरी का जो विकास हुआ है वो देखने लायक है। कहते हैं कि इनके शासनकाल में शिवपुरी की सड़कें चमकती थी, वहाँ पर कई सारे निर्माण, कई सारे जो हैं ताल तलैयाँ जो इनके द्वारा बनवाए गए थे। तो इन्होंने शिवपुरी को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनवाया। और एक और बहुत महत्वपूर्ण है कि 1911 में जॉर्ज पंचम के एक दिन के ठहरने के लिए शिवपुरी में जॉर्ज कैसल भवन का निर्माण जो है माधव राष्ट्रीय उद्यान में इन्हीं के द्वारा करवाया गया था। ये आप ध्यान दे सकते हैं। जॉर्ज पंचम जो दिल्ली दरबार 1911 में भाग लेने के लिए जब भारत आए थे, तो उनके शिकार के लिए जब वो सिंधिया रियासत में आए तो उनके शिकार के लिए पहले से वहाँ पर माधव नेशनल पार्क में एक महल बनाया, क्योंकि वो इंग्लैंड के इतने बड़े राजा थे, वो आएँगे तो उनके लिए उस जंगल में कोई रुकने की जगह तो होनी चाहिए। तो माधव नेशनल पार्क में एक आ, किला बनवाया था, एक छोटी सी किले की कोठी है, ये किला टाइप की कोठी है, इसको बोलते हैं जॉर्ज कैसल। देखिए जब इसको हम गूगल पे सर्च करते हैं तो गूगल पे इसमें किसी और सिंधिया का नाम आता है, लेकिन अगर हम इसके शासनकाल से मैच करते हैं तो इसका जो निर्माण है वो संभवतः इन्हीं के शासनकाल में हुआ है, क्योंकि 1886 से 1925 के बीच यही सिंधिया वंश के शासक थे। <coughs> सॉरी, और इन्हीं के समय जॉर्ज कैसल भवन बना था। अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कृपया करके पहले एक बार गूगल और टाइम पीरियड और क्यों बनवाया गया था ये चेक कर लेना, क्योंकि आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं, मैंने कई बार नोटिस किया है, जो कुछ भी देखते हैं पढ़ते हैं, वो ये नहीं देखते कि सामने वाले ने कुछ मेहनत करके आपके लिए यहाँ पर प्रस्तुत करने का काम किया है। उनको बस ये मतलब होता है कि अगर कोई छोटी सी चीज़ भी गलत बता दी तो उसको राई का पहाड़ बना देते हैं, गलत पढ़ाया, गलत लिख दिया, ऐसा हुआ वैसा हुआ। हो सकता है ये गलत भी हो, लेकिन आप प्लीज़ उसे आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप कृपया इसको चेक कर लीजिएगा, वैसे ये सही है, सटीक है और सही है। इसके बाद एक और छोटी सी चीज़ है, माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है, क्योंकि इस समय ये जो सिंधिया राजा होते थे वहाँ पर टाइगर का शिकार करने के लिए जाते थे, तो सिंधिया राजवंश का शिकार गृह कहा जाता है माधव नेशनल पार्क को। ऐसे प्रश्न आपके VYAPAM में और MPPSC में बहुत पूछे जाते हैं कि किस नेशनल पार्क को सिंधिया राजवंश का शिकार गृह कहा जाता है। अगर आप जयविलास पैलेस घूमने जाएं तो वहाँ पर म्यूजियम में जाएंगे तब आपको देखेंगे कि वहाँ पर बहुत सारे टाइगर जो शिवपुरी में इन राजाओं के द्वारा मारे गए वो आज भी रखे हुए हैं, उनको कंजर्व किया गया है केमिकल के माध्यम से। ऐसा लगता है हम जब उसमें घुसते हैं कि वो शायद हमको डरा रहे हैं, ठीक है। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान का जो है मैं जॉर्ज कैसल भवन बनवाया और इस समय जो है इनका जो माधव नेशनल पार्क है वो एक शिकार के लिए फेमस हो गया। कैसे शिकार होता था? जैसे मान के चलिए माधवराव सिंधिया हैं या सिंधिया राजा हैं, इनके घर में जब कोई गेस्ट आता था, लाइक फॉरेन से आया है, दूसरे रियासत से आया है, तो उसको ये शिकार पर ले जाते थे। और यहाँ पर जो है एक और महत्वपूर्ण बात देखिएगा, इन्हीं के शासन के काल में ग्वालियर में प्रजातंत्र व्यवस्था की शुरुआत होती है, इसीलिए इन्हें ग्वालियर में प्रजातंत्र व्यवस्था का जनक कहते हैं। भाई ये क्या चक्कर है, इसको थोड़ा सुन लीजिए। देखिए इस पॉइंट का मतलब ये है कि ये जो राजा थे वो बहुत ही अच्छे थे, ये अपनी प्रजा के लिए बहुत ज़्यादा सोचते थे और ये विकेंद्रीकरण व्यवस्था के समर्थक थे। यानी ये चाहते थे कि जो पंचायतें हैं उनको ज़्यादा महत्व दिया जाए, लोगों को उनके कुछ अधिकार मिलें। तो इस प्रकार ग्वालियर में इन्होंने प्रजातंत्र की व्यवस्था की की थी। जनता के कई सारे कार्यों के लिए ये जाने जाते हैं। अभी मैं आपको इनके कुछ और कार्य बताने वाला हूँ, हो सकता है आपको वो काम इनके अच्छे लगेंगे और हम लोग इसकी चर्चा आगे करते हैं। देखिए इन्होंने ग्वालियर में, माधवराव सिंधिया की बात कर रहा हूँ, इन्होंने ग्वालियर में शिक्षा, चिकित्सा और सिंचाई का विकास किया। बहुत ज़्यादा इन्होंने कई सारी चीज़ें, इन्होंने 1912 के करीब इन्होंने ग्वालियर में एक लेदर फैक्ट्री भी खुलवाई थी। किसकी स्थापना की थी? एक लेदर फैक्ट्री की स्थापना भी की थी। तो 1912 में एक लेदर फैक्ट्री की स्थापना की। शिक्षा के लिए कई सारे स्कूल खुलवाए, चिकित्सा के लिए अस्पताल खुलवाए और सिंचाई के लिए तो वो जो किया वो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। इन्होंने उस समय के मैसूर रियासत के सबसे चीफ इंजीनियर, जो उस समय भारत के सबसे प्रसिद्ध इंजीनियर थे, जिनका नाम था एम विश्वेश्वरैया, मोक्षगुणम विश्वेश्वरैया। तो मैसूर के चीफ इंजीनियर विश्वेश्वरैया, इसमें अधूरा नाम लिखा है, इनका पूरा नाम है मोक्षगुणम विश्वेश्वरैया को जो है ग्वालियर में तिगरा बांध बनाने के लिए बुलाया और सांक नदी, सांक नदी जो ग्वालियर में बहती है, सांक नदी पर 1916 और 17 में तिगरा बांध का निर्माण करवाया। अब देखिए हो क्या रहा है, जैसे मैंने आपको ये तथ्य इसमें दिया, अब अगर किसी व्यक्ति ने गूगल पे सर्च किया या कहीं पर पढ़ा, उसमें 16 की जगह 17 मिल गया, 15 मिल गया, तो कृपया करके गलत कमेंट ना करिएगा, आप उसको एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि बेटा 15 है 17 है, आप अपने नोट्स में कर लीजिएगा, मैंने भी कहीं से देख कर ही लिखा होगा, है ना। तो 1916 में तिगरा बांध का जो निर्माण है और वो किसने करवाया था, ये माधवराव प्रथम के शासनकाल में हुआ था। अगर आप जब मध्य प्रदेश में विद्युत की जो परियोजना है उनको पढ़ोगे तो उसमें आप एक पॉइंट और पढ़ोगे कि सबसे पहले मध्य प्रदेश में जो बिजली का उत्पादन है वो ग्वालियर रियासत में ही हुआ था, इन्हीं के शासनकाल में हुआ था। बहुत बड़े और महान शासक थे माधवराव सिंधिया, ठीक है। तो 1916 में तिगरा बांध का निर्माण हुआ था। तिगरा बांध तीन पहाड़ियों के बीच में सांक नदी पर बना हुआ है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सांक रिवर, तिगरा बांध और 1916, जिसके चीफ इंजीनियर थे एम विश्वेश्वरैया। कहते हैं कि 1925 में माधवराव प्रथम, क्योंकि इनके इंग्लैंड के राजाओं से अच्छे संबंध थे, तो ये इंग्लैंड के राजा से मिलने के लिए जब जा रहे थे तो 1925 में ये बीमार पड़ गए और वहीं पर यूरोप में पेरिस में इनकी मृत्यु हो गई। तो देखिए हमारे जो सिंधिया राजा हैं वो 1925 में पेरिस में घूम रहे और पेरिस में उनकी डेथ हो जाती है। इनकी समाधि जो है ग्वालियर में, इनकी समाधि शिवपुरी में बनी है। जो लोग शिवपुरी के हैं उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि शिवपुरी में दो समाधि हैं, एक सांखे राजे सिंधिया की है, एक सांखे राजे सिंधिया की है और एक समाधि है उन्हीं के सामने जिनका नाम है माधवराव सिंधिया की। ये बहुत बड़ी समाधि है माधवराव सिंधिया और सांखे राजे सिंधिया की, और बहुत अच्छी से बनी हुई है, बहुत खूबसूरत बनी हुई है, याद रखिएगा। इसके अलावा तात्या टोपे की समाधि भी है, वो सब आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है। अब हम लोग इसके आगे की चर्चा करते हैं। संभवतः ये लेक्चर एक सवा घंटे का हो गया होगा, प्रयास कर रहा हूँ इसको जल्दी से ख़त्म करने का। इसके बाद देखिए गद्दी पर बैठे सर जीवाजी राव। कौन बैठे? सर जीवाजी राव ग्वालियर के अंतिम महान, अंतिम शासक है, महान तो सभी हैं, ग्वालियर के अंतिम शासक हैं जिन्होंने 1925 से लेकर 1948 तक शासन किया। देखिए जब इनके पिता की मृत्यु हो गई माधवराव सिंधिया की, जो माधवराव वन थे, तो ये मात्र 9 वर्ष की उम्र में गद्दी पर बैठे। कब गद्दी पर बैठे? मात्र 9 वर्ष की उम्र में ये राजा बने। इनका विवाह विजया राजे सिंधिया, जिन्हें राजमाता कहते हैं, के साथ हुआ था। यह अंतिम सिंधिया शासक थे। इन्हीं के समय ग्वालियर जो रियासत है या ग्वालियर जो राज्य है वो भारत में विलय हो गया था। यानी इन्होंने अपनी रियासतों को अपने इन्होंने अपनी रियासत को भारत संघ में मिला दिया था। और सबसे इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, अगर आप MPPSC या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर एमपी के, तो ये पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि 1948 में मध्य भारत की जो 25 रियासतें थी उन सभी रियासतों के राजाओं का एक सम्मेलन हुआ था दिल्ली में। और इस सम्मेलन में जो इन 25 राजाओं के जो प्रमुख हैं, सबसे बड़े जो राजा हैं, वो सर जीवाजी राव को बनाया गया था। तो एक प्रश्न आता है, मध्य भारत के प्रथम राज प्रमुख कौन थे? तो मध्य भारत के प्रथम राज प्रमुख के तौर पर सर जीवाजी राव सिंधिया ने जो है इस पद को संभाला था और शपथ ग्रहण की थी। इनकी मृत्यु 1961 में हो जाती है। तो ये थे हमारे, उनकी, इनकी मृत्यु 1961 में बम्बई में होती है। तो ये होते हैं हमारे कौन? सर जीवाजी राव। सर जीवाजी राव के नाम पर ग्वालियर में अगर आप देखेंगे तो 1964 में एक यूनिवर्सिटी बनी जिसका नाम है जीवाजी यूनिवर्सिटी। क्या नाम है?
जीवाजी यूनिवर्सिटी। मेरा ग्रेजुएशन भी इसी यूनिवर्सिटी से हुआ है, ठीक है। आप में से बहुत सारे बच्चे जब ये लेक्चर देख रहे होंगे उनका भी ग्रेजुएशन इस यूनिवर्सिटी से हुआ होगा। तो 1964 में इनके सम्मान में एक यूनिवर्सिटी वहाँ पर बनाई गई है, जो संभवतः इनकी जो पत्नी है यानी हमारी राजमाता विजय राजे सिंधिया के, आ, के द्वारा जो है स्थापित करवाई गई थी उन्नीस सौ चौंसठ, ठीक है। इसके बाद अलावा कुछ तथ्य और है, आप इनको भी देख लीजिए, क्योंकि लेक्चर ज़्यादा लंबा ना हो, अदरवाइज हम लोग विजय राजे सिंधिया के बारे में भी बहुत कुछ बातें कर सकते हैं, इनकी कहानी भी बहुत महत्वपूर्ण है। विजय राजे सिंधिया कौन है? विजय राजे सिंधिया सर जीवाजी राव की वाइफ थी, जिनका वास्तविक नाम था लेखा दिव्येश्वरी। तो इनका रियल नेम क्या था? लेखा दिव्येश्वरी। एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिएगा। विजय राजे सिंधिया का जो पॉपुलर नाम है, जनरली हम लोग इन्हें राजमाता कहते हैं। जो होलकर डायनेस्टी की जो हमारी महान रानी थी जिनका नाम था अहिल्याबाई होलकर, उन्हें देवी या लोक माता कहते हैं और इनको राजमाता कहते हैं। तो विजय राजे सिंधिया जिन्हें राजमाता कहते हैं, जिनका वास्तविक नाम लेखा दिव्येश्वरी था, ये भाजपा की संस्थापक सदस्य रही थी। इनकी जीवनी है एक रानी ऐसी भी। इनकी जीवनी लिखी थी मृदुला सिन्हा ने और उस आत्मकथा का नाम था जीवनी का, जिसका नाम था एक रानी ऐसी भी। अगर हम विजय राजे सिंधिया की बात करें तो पहले ये कांग्रेस में थी। कांग्रेस ने जब इंदिरा गांधी के शासनकाल में जब रियासतों की जो संपत्ति थी उसका राष्ट्रीयकरण किया गया तो ये नाराज हो गई। और इनके साथ एक और महारानी जिनका इतिहास में बहुत बड़ा जिक्र मिलता है वो है जयपुर की महारानी गायत्री देवी, जो उस समय की दुनिया की सबसे खूबसूरत रानी थी। गायत्री देवी और विजय राजे सिंधिया पहले दोनों कांग्रेस में थे, लेकिन दोनों ने इस इंदिरा गांधी के इस फैसले का विरोध किया था और इसी की वजह से विजय राजे सिंधिया ने कांग्रेस को छोड़कर जनसंघ का था, दामन थामा। जनसंघ जो है वो बाद में किस में कन्वर्ट हो गई? बीजेपी में कन्वर्ट हो गई, ठीक है। जनसंघ विकम जनता दल, जनता दल विकम भारतीय जनता पार्टी। तो वो जनसंघ जनता दल और जनता दल से फिर जो है भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई। एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपको बता देना चाहता हूं, विजया राजे सिंधिया एक ऐसी, एक ऐसी महिला हैं, एक ऐसी राजनीतिज्ञ हैं जिन्होंने बीजेपी को खड़ा किया है। जिस दौर में बीजेपी के नेताओं के पास कुछ नहीं था, उनके पास ना पैसा था, ना रुपया था, ना कुछ था, उस ज़माने में ये अपनी गाड़ियां, अपने आ, इनके पास जो भी संसाधन थे, रुपया पैसा, बीजेपी के प्रचार प्रसार में खर्च करती थी। तो बहुत बड़ा योगदान है इनका बीजेपी के आगे बढ़ाने में, बीजेपी को आगे फैलाने में, ठीक है। अब इनके एकमात्र जो पुत्र थे उनका नाम सुन लीजिए, जीवाजी राव सिंधिया, और इनके एकमात्र पुत्र जो थे उनका नाम था माधवराव सिंधिया। माधवराव सिंधिया को हम एज अ शासक नहीं पढ़ते क्योंकि अब इनकी रियासत जो है भारत में विलय हो गई थी और इनको हम एज अ पॉलिटिशियन पढ़ते हैं। तो माधवराव सिंधिया इनके पुत्र थे और इनकी दो पुत्रियां हैं, यशोधरा राजे सिंधिया जो राजस्थान की जो है सीएम रह चुकी हैं, अभी तो वहाँ के सीएम अशोक गहलोत हैं, और दूसरे जो हैं वो हैं वसुंधरा, सॉरी गलत बोल दिया, माफ़ी चाहता हूँ। वसुंधरा राजे जो सिंधिया हैं वो राजस्थान की सीएम रह चुकी हैं। ऐसा हो जाता है, ये लेक्चर जब आपके पास जाएगा तो हो सकता है सवेरा हो, हो सकता है दिन का समय हो, लेकिन जब मैं इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो रात के एक या दो बज रहे हैं, इसलिए हो सकता है कई बार गलती से कुछ जो है निकल जाए तो उसे माफ़ कीजिएगा। यशोधरा राजे सिंधिया जो हैं ये मध्य प्रदेश में मंत्री रही हैं और अभी ये बीजेपी से हैं। और वसुंधरा राजे सिंधिया जो है राजस्थान की भूतपूर्व सीएम है। वर्तमान में राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार है जो कांग्रेस से सीएम है। माधवराव सिंधिया केंद्रीय मंत्री रहे और वो सांसद भी रहे, रेल मंत्री भी रहे, मतलब रेल मंत्री रहे, सांसद रहे और 2001 में एक प्लेन दुर्घटना में उनकी जो मृत्यु है वो हो गई थी मैनपुरी उत्तर प्रदेश में। माधवराव सिंधिया के जो पुत्र हैं वर्तमान में उनका नाम ज्योतिरादित्य सिंधिया है, ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं जो पहले कांग्रेस में थे। अभी तो आप सब इनको जानते हैं कि इन्होंने किस प्रकार कमलनाथ की सरकार को गिराया था और इस प्रकार ये वर्तमान भाजपा में राज्यसभा सांसद हैं। सौ रुपए का जो सिक्का है, सौ रुपए का सिक्का 2020 में विजय राजे सिंधिया के नाम पर भारत सरकार द्वारा जारी किया गया। आप इस तथ्य को भी यहाँ पर याद रख सकते हैं। देखिए, इस लेक्चर को ख़त्म करने से पहले मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूँ, वो आप ध्यान से सुन लीजिए। देखिए, पहली जो महत्वपूर्ण बात यह है कि विजय राजे सिंधिया और जो उनके बेटे थे माधवराव सिंधिया यानी ज्योतिरादित्य सिंधिया के पापा, इनके बीच संबंध अच्छे नहीं थे। संबंध अच्छे ना होने का कारण यह था कि माधवराव सिंधिया जो है वो प्रबल कांग्रेसी थे, उनकी दोस्ती राजीव गांधी, सोनिया गांधी से थी, जबकि विजय राजे सिंधिया कांग्रेस से चिढ़ती थी। तो विजय राजे सिंधिया ने अपनी जब वसीयत बनाई थी, अपनी जब विल तैयार की थी, तो उसमें उन्होंने माधवराव सिंधिया के लिए कुछ ज़्यादा हिस्सा नहीं दिया। उन्होंने सब कुछ अपनी दोनों लड़कियों के नाम करने का घोषणा की थी। तीसरी चीज़, विजय राजे सिंधिया ने अपने विल में ये लिखा था कि उनके मरने के बाद उनकी जो डेड बॉडी है उसको ये आग नहीं देंगे। कौन? माधवराव सिंधिया। यानी इतनी ज़्यादा कड़वाहट दोनों के बीच में थी। एक और दबे दबे बात पता चलती है, वो बात यह है कि विजय राजे सिंधिया जयविलास पैलेस में माधवराव सिंधिया के रहने से रहने के लिए उनसे किराया लिया करती थी। एक्चुअली में माता और पुत्र के बीच में संबंध बिल्कुल अच्छे नहीं थे और इसकी वजह थी केवल राजनीतिक, बहुत ज़्यादा उनके बीच में टेंशन था। अब कुछ ऐसी बातें हैं जो हम लोग यहाँ पर बात नहीं कर सकते क्योंकि ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये सिंधिया डायनेस्टी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये डायनेस्टी पसंद आती है तो मैं मध्य प्रदेश के जो बाकी हिस्ट्री के टॉपिक हैं उन पर आपको बहुत जल्दी लेक्चर प्रोवाइड करवाऊंगा। आपको कमेंट करके सभी लोगों को बताना है कि ये सेशन आपको कैसा लगा, इस सेशन में आपको क्या और चाहिए, कि किस तरीके से मैं आपको चीज़ें करवा सकता हूँ। तो इन्हीं बातों के साथ देखिए, ये पहला मेरा एक थ्योरी सेशन है जो मैंने Unacademy पर इस यूट्यूब चैनल पर रिकॉर्ड किया है, उसके बाद आप लोग देखेंगे। तो आप लोग अपने जो कीमती ओपिनियन है, अपने कमेंट्स हैं, उन्हें ज़रूर दीजिएगा और बताइएगा कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगे तो इस लेक्चर को शेयर कर दीजिएगा। इन्हीं बातों के साथ आज की क्लास को मैं विराम देता हूँ और इस क्लास को समाप्त करता हूँ। कल मैं आपके लिए एक और लेक्चर रिकॉर्ड करूँगा जो होगा होलकर डायनेस्टी पर। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये आज का जो टॉपिक है, आज का जो लेक्चर है वो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। और रानोजी सिंधिया से लेकर रानोजी सिंधिया से लेकर आगे तक की जो कहानी है आप उसको समझ सकते हैं। तो आज की जो क्लास है वो यहीं समाप्त होती है। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।